Hello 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 everybody, good morning all of you. Video quality का जो ऑप्शन हमने ऐप पे किया है ना डियर, वो इसलिए किया है सो दैट आपका जो डेटा है वो ज्यादा कंज्यूम ना हो। <clears throat> चलिए, सो सभी को हाय, ये वाला हाय ऐप वालों के लिए है और ये वाला हाय जो है हमारे यूट्यूब चैनल के लिए है। चलिए आइए, फटाफट आइए। बारिश नहीं हो रही भाई, यहाँ बारिश नहीं हो रही, दिल्ली में बारिश नहीं हो रही है। और आज तो मैं मुखर्जी नगर स्टूडियो से ही हूँ अपने, तो मुखर्जी नगर में भी बारिश नहीं है। चलिए हवन करवाएँगे, हमारे यहाँ भी बारिश होगी, जल्दी ही हवन करवाएँगे हम। चलिए डियर स्टूडेंट्स फटाफट से आए। अभी ऐप जो है वो लैपटॉप पे नहीं चलेगी, जल्दी ही ये ऑप्शन भी हम लेके आएँगे अपनी ऐप पर। अभी जो एंड्रॉइड फोन्स हैं उस पर हमारी Careerwill App चलेगी। भाई दो दो कमेंट्स तो मैं बिल्कुल नहीं पढ़ पाऊँगा, बहुत ज़्यादा हैं। मतलब अब आप लोगों को अभी दिखाऊँगा लाइव, इतनी स्पीड से कमेंट जाती हैं तो बीच में एक दो रुकती हैं तो मैं उनको बोल देता हूँ। चलिए, उम्मीद करता हूँ आप सभी घर पर हैं, परिवार वालों के साथ हैं और बहुत अच्छे से अपना और परिवार वालों का ख्याल रख रहे हैं। प्लीज़ जितना हो सके अवॉइड करिए, घर से बाहर मत जाइए। लॉकडाउन ओपन होने का ये मतलब नहीं है कि घर से बाहर जाना स्टार्ट कर दो। जब बेहद ज़्यादा ज़रूरी हो प्लीज़ घर से बाहर तभी निकले माय डियर स्टूडेंट्स। उसके अलावा प्लीज़ अवॉइड करें घर से बाहर निकलना। कहीं तुम दोस्ती यारी में इधर उधर घूमते फिरो, बिल्कुल भी नहीं। चलिए, तो हमने अपना ENGLISH SPECIAL महायुद्ध स्टार्ट किया था, जिसकी हम दो क्लासेस कर चुके हैं। आज हमारी तीसरी क्लास से हम आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, मेरा YouTube channel dear ENGLISH BY JAIDEEP SINGH है, उस पर आप वीडियोस देख सकते हो, वोकैब से रिलेटेड भी और ग्रामर से रिलेटेड भी। <clears throat> चलो माय डियर, अब करते हैं स्टार्ट, बिल्कुल शांत हो जाएँ। <clears throat> चलिए फिर मैं अभी बाकी के डाउट्स, बाकी के कमेंट्स आपके बिल्कुल वीडियो के एंड पे जो है लूँगा, मतलब क्लास जैसे ही एंड होगी उसके बाद मैं आपके अगले डाउट्स लेना स्टार्ट करूँगा। अभी देखो ना, मैं मार्कर्स को भी सैनिटाइज कर रहा हूँ। <laughs> चलो देखो डियर, हमने जो क्लास वन है उसमें नाउन टॉपिक स्टार्ट किया था। जो बच्चे नए हैं उन्हें मैं बता दूँ, आज जो हमारी है वो क्लास नंबर थर्ड है।
बट ये नहीं है कि जिन्होंने पहली दो क्लास नहीं देखी उनको आज की क्लास समझ नहीं आएगी, समझ आएगी, बट लेकिन किंतु परंतु my dear आप पहली दो क्लासेस भी देखें, प्रॉपर अपने नोट्स बनाते हुए चलें। बच्चे नोट्स की कोई पीडीएफ नहीं मिलेगी, अपने नोट्स आपको खुद मेंटेन करने हैं। पीडीएफ मैं आपको स्टडी मटेरियल की देना स्टार्ट करूंगा जैसे ही हमारा कोर्स इस लायक होगा कि हम प्रैक्टिस कर पाए। अभी मैंने आपका इंग्लिश में बेसिक कवर करा लिया नाउन से रिलेटेड, और कल जो हमने बात की थी उससे आगे ही जरा कहानी को जोड़ना मैं स्टार्ट करूंगा। तो साथ साथ चलते हैं। अब कमेंट्स पर बिल्कुल ध्यान नहीं, ना मैं दूंगा ना आप दोगे, प्लीज सुनते हुए चलना, ठीक है। देखो my dear, जो आज की क्लास में हम अगर प्रीवियस कल की क्लास की बात करें तो हमने कल जो किया था वो किया था कि इंग्लिश लैंग्वेज को हम आगे फॉरवर्ड करते हुए, कल की क्लास की बात कर रहा हूं, हमने वर्ड फॉर्मेशन देखी, ठीक है डियर। वर्ड फॉर्मेशन के बाद हमने ये देखा कि नाउन हमने स्टार्ट कर दिया था, नाउन है ना, वेरी गुड, बढ़िया, आ गया कमेंट में। हमने नाउन स्टार्ट कर ही लिया था। वर्ड फॉर्मेशन के बाद मैंने आपका नाउन स्टार्ट करा दिया था डियर, और नाउन में हमने टॉपिक स्टार्ट किया था, नाउन, नाउन टॉपिक का एक सब टॉपिक स्टार्ट किया था, नाउन आइडेंटिफिकेशन। ये था जी हमारा कल का टॉपिक। नाउन आइडेंटिफिकेशन में मैंने आपको ये बताया जो नाउन होता है एक्चुअल में डियर वो होता है नेमिंग वर्ड। एक बार मैं फटाक से कल की क्लास को जरा वाइंड अप करता हूं, दो मिनट में आपको बता के फिर जरा कहानी को आगे जोड़ने की कोशिश करते हैं। देखो मेरे भाई, अगर मैंने बोला नाउन अपने आप में नेमिंग वर्ड है और नेमिंग वर्ड को कवर करने के लिए मैंने इसको दो टाइप से डिवाइड किया। नेमिंग वर्ड नाउन किस किस का नाम हो सकता है डियर? सबसे पहले वो चीज जो विजिबल है, फिर मैंने बोला वो जो विजिबल नहीं हो सकती जिसको हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं, फील ओनली है। आगे की बातचीत करते हैं। विजिबल में दो चीजें कवर हमने की, एक तो विजिबल में हमने किया पर्सन और अदर्स हमने यहां ले लिए जो जो विजिबल हैं, चाहे अदर्स में प्लेस हो, चाहे अदर्स में थिंग हो, चाहे अदर्स में एनिमल हो, कुछ भी हो, हमने ये किया। नेक्स्ट देखते हैं, फील ओनली में हमने वो चीज किया जो डियर आप कह सकते हैं एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज हैं, जो हमें सिर्फ महसूस होते हैं, दिखते नहीं है, जैसे एयर, हवा, सिर्फ आप महसूस कर सकते हो, देख नहीं सकते। बातचीत आगे बढ़ाते हैं। फिर मैंने बोला कि जब ये चीज कवर करनी है तो आप आइडेंटिफिकेशन कैसे करें, नाउन क्या है। बेटा नाउन की डेफिनेशन अलग बात है, नाउन की आइडेंटिफिकेशन अलग बात है। बचपन याद करो, कुछ साल पहले जब आप नन्हे मुन्ने बच्चे थे, आपको नाउन रटाया गया था, समझाया नहीं मैं कहूंगा रटाया गया था कि noun is the name of a person, place और थिंग, जो अपने आप में आधी अधूरी बात है। उसी को मैंने आगे बढ़ाया कि बेटा नाउन वो नहीं जो नेम पर्सन प्लेस थिंग हो गया, बस नाउन हो गया, नहीं। नाउन नाउन तब होगा जब वो किसी सेंटेंस में अपने आप में फंक्शन करे नाउन का।
तो हमने फंक्शनल ग्रामर के अकॉर्डिंग यहाँ बातचीत स्टार्ट की थी कि नाउन नाउन तब कहलाएगा जब वाकई में नाउन किसी भी सेंटेंस में नाउन का ही फंक्शन करे। ठीक है जी, बातचीत देखो, अगर मुझे किसी भी सेंटेंस में यह पता करना है कि नाउन वाकई में नाउन का फंक्शन कर रहा है, तो डियर मैंने आपको वो एक क्वेश्चन वर्ड दिया था कि आप हु का रिप्लाई लें अगर वो सब्जेक्ट हो, और आप हुम का रिप्लाई लें अगर वो ऑब्जेक्ट हो, क्योंकि ऑब्जेक्टिव केस हु होता है, हुम होता है और सब्जेक्टिव केस हु होता है। यहां तक गल्ला हुई। फिर बातचीत करते हैं प्लेस थिंग। बेटा प्लेस थिंग को मैंने बोल दिया था आप व्हाट का रिप्लाई ले सकते हैं। क्यों ऐसा? बातचीत ध्यान से सुनो बेटा, पर्सन के लिए आप हु बोलते हो बट थिंग के लिए आप हु नहीं व्हाट बोलते हो। जैसे मैंने आपको बोला था what is this, तो इसका आंसर करने के लिए आपको इस थिंग का नाम लेना होगा। इसका मतलब उस सेंटेंस में अपने आप ये नाउन का काम करेगा। किसी इंसान को मत बोल देना what are you, क्या हो तुम, गलत लगेगा ये, क्या हो नहीं कौन हो तुम। तो कौन है यानी कि what are you, कहते क्या है क्या ये चीज, गलत बात है। आगे बढ़ते हैं। फिर मैंने बोला जो चीजें सिर्फ फील ओनली है डियर, उनके लिए भी मैंने क्वेश्चन वर्ड तैयार किया था व्हाट, और आपने नाउन की आइडेंटिफिकेशन इस तरीके से सीखी थी। बात जरा यहां तक देखो, मैंने बोला Ram likes Rani, Ram likes Rani, तो मैंने बोला who likes रानी, आपने बोला राम। बेटा अगर ये हु का रिप्लाई अपने आप में बन पा रहा है तो हु का रिप्लाई कौन, कौन का रिप्लाई हमेशा किसी पर्सन का क्या होगा, नेम, तो अपने आप में क्या होगा, नाउन, तो ये बना नाउन। आगे देखो, राम लाइक्स हुम, क्योंकि ऑब्जेक्ट है तो हु नहीं, मुझे रिप्लाई करना होगा हुम, राम लाइक्स हुम, आपने बोला रानी, तो अपने आप में ये भी क्या हुआ, नाउन। इस तरीके से आइडेंटिफिकेशन सीखनी है। बातचीत आगे देखो, जब मैंने इसी बातचीत को थोड़ा सा आगे बढ़ाया था तो मैंने प्लेस पर्सन थिंग के लिए भी ये बोल दिया था, जैसे राम बॉट अ बुक, ठीक है। फिर मैंने आपसे कहा who bought a book, Ram, तो हु का रिप्लाई राम हुआ, तो अपने आप में नाउन हुआ। राम बॉट what, क्योंकि किसी भी थिंग का नाम अपने आप में क्या होगा, व्हाट, तो राम बॉट what book, तो बुक भी अपने आप में क्या हुआ, नाउन हुआ। क्लियर है जी। आज मैं चर्चा करूंगा, ये आर्टिकल है। नेक्स्ट बात पे बढ़ते हैं। ऐसे ही हमने फील ओनली के लिए आपको दिखा दिया था, मैंने बच्चे जब लिखा था honesty is the best policy, honesty is the best policy, हमने इसको देखा what is the best policy, honesty, तो ये अपने आप में बना नाउन, बट ये नाउन क्या है डियर, फील ओनली।
Honesty is the best, अब मैंने बोला ऑनेस्टी is what policy, तो ये भी अपने आप में क्या हुआ? नाउन। एडजेक्टिव है, आर्टिकल है, थोड़ी देर बाद आज की क्लास में मैं चर्चा करूंगा। ये थी बच्चे कल की क्लास। तो मैंने नाउन स्टार्ट करके नाउन का बेसिक कराते हुए आपका एक टॉपिक स्टार्ट किया था, नाउन आइडेंटिफिकेशन। आप नाउन को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, जिसके लिए कितने वर्ड दिए मैंने? तीन, हु और हुम किसी पर्सन के लिए, और प्लेस, थिंग या फील ओनली के लिए मैंने सब में से क्या दे दिया? What. Done है। अब बढ़ते हैं आगे। दूसरी बात, इस पूरे नाउन आइडेंटिफिकेशन को मैंने आपके लिए रखा था स्टेप नंबर वन। इसको मैंने स्टेप नंबर वन लिखा। इसको आपको कॉपी नहीं करना, मैंने पिछली क्लास थोड़ी सी रिवाइज करा दी। ऐसा मैं स्टार्टिंग में करूंगा डियर, मैंने बोला था शुरू में मैं अपनी स्पीड बहुत आराम से और बहुत धीमे लेके चलूंगा ताकि आप मेरे अकॉर्डिंग एक बार ढल जाएं, फिर हम चीजों को जरा आराम से और एक फ्लो में लेना स्टार्ट कर देंगे, स्पीड को अपने आप थोड़ी सी बढ़ा देंगे। चलिए डियर, बातचीत करते हैं आगे। यहां तक की बात कॉपी करने की जरूरत नहीं है, क्लास नंबर टू में हम इनको कर चुके हैं। अब मैं स्टेप नंबर टू की बात करता हूं। टॉपिक हमारा सेम है, noun identification. Step number one हमने कर लिया डियर, अब मैं बात कर रहा हूं स्टेप नंबर टू की। देखो जी, स्टेप नंबर वन में आपने क्या सीखा? सर अगर मुझे नाउन को पहचानना है तो वो हु का रिप्लाई होगा, वो हुम का रिप्लाई होगा और वो व्हाट का रिप्लाई होगा। ये हमारा स्टेप नंबर वन था। अब इस स्टेप में क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती है, कहां-कहां आपको कंफ्यूजन हो सकती है, उस जरा बात को समझ लेते हैं। एक बच्चा कह रहा है सर टेंस कब होंगे? बेटा क्या फर्क पड़ता है टेंस कब होंगे? अरे छोटू पढ़ लेना जो हो रहा है। बेटा जहां से हम पढ़ रहे हैं अभी नाउन से स्टार्ट करेंगे, सेकंड टॉपिक प्रोनाउन उठाएंगे, फिर उसके बाद शायद या तो मैं एडजेक्टिव उठाऊंगा या टेंस स्टार्ट करेंगे। ठीक है, आइए जी बच्चे देखो, अब बात करते हैं सर स्टेप नंबर टू की। सर नाउन आइडेंटिफिकेशन में स्टेप नंबर टू किस हद तक परेशान करेगा, बात बड़ी गहराई की है, बहुत ध्यान से सुनना। अगर मैं एक बात लिखता हूं कि राम लाइक्स रानी, अभी लिखा था, तो आपने फटाक से बोला सर ये अपने आप में नाउन है क्योंकि who likes Rani, Ram, Ram likes whom Rani, तो ये भी अपने आप में क्या हुआ, नाउन। बात समझ आती है। और लाइक्स अपने आप में क्या है, वर्ब, ये भी मैंने कल चर्चा की थी। आगे सुनो बेटा, हो सकता है आपको यहां ही लिख के दे दे, he likes her, he likes her, और फिर बच्चा कहता है who likes her, ही। तो बच्चा कहता है सर देखो हु का रिप्लाई है, मैंने बोला तो कहता है ये भी तो नाउन हो गया। अभी अभी हमने आप सीखा था जो हु का रिप्लाई होता है वो नाउन होता है, और अगर मैं यहां देखता हूं who likes her, he likes her, तो सर ही नाउन ही तो होगा। मैं बोला बिल्कुल सही, बट मेरी कल की बात को जरा याद रखो बेटा, जो नाउन की जगह आकर नाउन को रिप्रेजेंट कर जाए जो नाउन को रिप्रेजेंट कर जाए वो नाउन होगा या प्रोनाउन होगा? वो बच्चे प्रोनाउन होगा। ऐसे ही यहां हुआ, सपोज रानी ना लिख के मैं क्या लिख दूं? हर। ही लाइक्स होम रानी। बच्चे ने बोला सर होम का रिप्लाई है, नाउन हो गया। मैंने बोला बेटा नाउन नहीं, वो नाउन को रिप्रेजेंट करने वाला वर्ड है, और जो नाउन को रिप्रेजेंट करेगा वो अपने आप में क्या बनेगा? प्रोनाउन। इसका मतलब इस स्टेप में मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं बच्चे कि अपने आप में नाउन रिप्लाई कर सकता है हु का, नाउन रिप्लाई कर सकता है हुम का, और नाउन रिप्लाई कर सकता है व्हाट का। बट सीखने वाली बात यह है, हो सकता है आपको नाउन की जगह गिवन क्या दे दे? प्रोनाउन। इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है बच्चे। बात बड़ी छोटी सी है, बात बड़ी छोटी सी है, बट प्रॉब्लम ये हो जाती है कि कंफ्यूजन बच्चा यहां कर जाता है कि सर नाउन का रिप्लाई ये हो गया तो इसको मैं नाउन क्यों नहीं ले रहा, अब ये भी तो हु का रिप्लाई है। मैंने बेटा हु का भले ही रिप्लाई है, बट ये ध्यान से देख उस नाउन की जगह ही तो आया है, और अगर नाउन की जगह जो वर्ड उसको रिप्रेजेंट करे नाउन को, उसको क्या बोलते हैं? प्रोनाउन। तो हो सकता है आपको हु, होम और व्हाट का रिप्लाई अपने आप में प्रोनाउन भी दिख जाए, तो गलती मत करना पार्ट्स ऑफ स्पीच। चलो जी समझ आ गया, बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स बच्चे, बहुत गजब के बच्चे हो आप। आगे बढ़ते हैं। मैं आपको प्रॉमिस करता हूं आपके डाउट 99.99% नहीं आएंगे, और 100% में मैं बोल देता अगर ये ऑफलाइन बैच होता, बट ये ऑनलाइन है, और 100% तक भी आप पहुंच सकते हो अगर आपने ये माना कि आपका गुरु आपके सामने खड़ा होकर पढ़ा रहा है, आप फोन में नहीं पढ़ रहे। दूसरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, कोशिश किया करो जब आप फोन में इस बैच को देख रहे हो तो आप ईयरफोन्स या हेडफोन्स लगा के सुने, आप लाउड स्पीकर पे ना सुने। बच्चे जब ईयरफोन लगेगी तो देखना इतने ध्यान से, इतने प्यार से मैं बोलता हुआ चलता हूं कि आपको मेरी आवाज अपने कानों में चुभेगी भी नहीं और दिमाग में एकदम दिल तक वो बात उतरेगी। कोशिश किया करो ईयरफोन या हेडफोन लगाने की। जाने जी। चलिए बच्चे, वीडियो एकदम क्लियर है बच्चे, उतनी सफिशिएंट है, मैंने खुद ऐप पर अभी चला के देखी, साउंड भी परफेक्ट है, वीडियो भी परफेक्ट है, तो छुटकू मुटकू में इसलिए मैंने बोला ईयरफोन या हेडफोन लगा के सुनो, मस्त आपको आनंद आएगा। ठीक है जी, चलिए बच्चे आगे बढ़ते हैं। अब इसी स्टेप को थोड़ा सा आगे देखें, जरा कार्रवाई आगे बढ़ाते हैं। मैंने यहां से यहां एक चीज लिखने की कोशिश की कि लाइक्स, या यहां राम लिख लेते हैं, <clears throat> Ram likes my best friend.
मैंने सपोज ये बात की, या एक काम करते हैं, बेस्ट को थोड़ा सा रोकता हूं, मैं लिख देता हूं second sentence my best friend बनाऊंगा, राम लाइक्स माय फ्रेंड। मैंने एक सेंटेंस सपोज ये लिख दिया, राम लाइक्स माय फ्रेंड। बात पे गौर करो, who likes my friend Ram, तो राम अपने आप में हु का रिप्लाई हुआ तो 100% वो नाउन की तरह फंक्शन कर रहे हैं, सही। आगे लाइक्स अपने आप में क्या हुई डियर, वर्ब। मैंने आपसे बोला, मैंने आपसे बोला Ram likes whom, Ram likes whom, आपने बोला sir Ram likes my friend. तो इसका मतलब ये है, कहानी को जरा गौर फरमाइएगा, बातचीत क्या है, Ram likes whom my friend. So अब इस my friend में क्या माई नाउन है? माई तो नाउन नहीं है, इसको दो सेकंड के लिए हटा के देखो। राम लाइक्स होम फ्रेंड, इसका मतलब होम का रिप्लाई हुआ फ्रेंड, तो अपने आप में फ्रेंड क्या हुआ, नाउन। अब वो फ्रेंड कौन है, मेरा, आपका, उनका, इनका, किसका? तो आपने बोला सर my friend, मेरा फ्रेंड। अब जरा इस माई की पार्ट्स ऑफ स्पीच पे गौर करना बच्चे। मैंने बोला राम लाइक्स होम, आपने बोला my friend, तो my friend में अपने आप में फ्रेंड क्या हुआ, नाउन। और माई किसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, फ्रेंड के बारे में। अगर वो फ्रेंड के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है तो फ्रेंड के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, तो ध्यान से सुनो, नाउन के बारे में कोई भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन या डिटेल देने वाला वर्ड, डिटेल देने वाला वर्ड याद करो जरा पिछली क्लास बच्चे, वो डिटेल देने वाला वर्ड उसका नाम मैंने क्या बताया था, एडजेक्टिव। याद आया? सो एडजेक्टिव वो होता है जो नाउन या प्रोनाउन में डिटेल ऐड करने का काम करता है। सो फ्रेंड कौन सा है, my friend, तो वो अपने आप में एडजेक्टिव हुआ। चलिए बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। दूसरी बात सुनो, अब मैंने यहां से क्या सिखाने की कोशिश की, मैंने ये सिखाने की कोशिश की कि बेटा हो सकता है आपको कोई नाउन दिखाई दे और उस नाउन से पहले आपको नाउन को क्वालिफाई करते हुए कोई ना कोई एडजेक्टिव दिखाई दे जाएगा, कोई ना कोई एडजेक्टिव दिखाई दे जाएगा जो उस नाउन के बारे में डिटेल्स ऐड कर रहा होगा। पहली बात, थोड़ा सा कहानी को आगे बढ़ाते हैं, ध्यान से सुनना। अब एक शब्द हमारे पास और है, एक शब्द क्या है, ध्यान देना। जब आप किसी नाउन के बारे में बातचीत करते हैं तो कई बार हम उस नाउन को डिटरमाइन करने के लिए, नाउन को डिटरमाइन करने के लिए यूज करते हैं डिटरमिनर्स। नाउन को डिटरमाइन करने के लिए यूज करते हैं डिटरमिनर्स। बात शब्द को ध्यान से सुनो, हमारे सामने एक नया शब्द आ गया, सर ये डिटरमिनर्स क्या होता है, ध्यान से सुनो। डिटरमाइन से डिटरमिनर्स बना है, डिटरमाइन से डिटरमिनर्स बना है। अब ये डिटरमिनर्स किसको डिटरमाइन करते हैं, नाउन को।
तो डेटरमिनर्स नाउन से जस्ट पहले आकर, ध्यान से सुनना, डेटरमिनर्स नाउन से जस्ट पहले आकर नाउन को डिटरमाइन करते हैं, ये बताते हैं कौन सा। जैसे सपोज करो मैंने बोला बॉय, आपने बोला कौन सा बॉय, मैंने बोला दिस बॉय। अब ध्यान से सुनो आप, मैंने बोला बॉय, आपने बोला कौन सा बॉय, मैंने बोला दिस बॉय। तो बॉय अपने आप में क्या हुआ? नाउन। और उस नाउन को डिटरमाइन किसने कर दिया? दिस ने। सो दिस की पार्ट्स ऑफ स्पीच अपने आप में क्या हुई? डेटरमाइनर्स। आसान हुई कहानी। बातचीत को थोड़ा सा सुनते चलना, मैं कैसे कहानी से कहानी जोड़ने वाला हूं। आगे सुनो। अब आपने बोला सर डेटरमिनर्स का मतलब है नाउन से पहले आकर जो नाउन को डिटरमाइन करे वो होते हैं डेटरमिनर्स। ठीक है, अगर डेटरमिनर्स मेरे बच्चे नाउन से पहले आकर डेटरमिनर्स अगर नाउन को डिटरमाइन करेंगे तो डेटरमिनर्स किसके बारे में बात करेंगे? नाउन के बारे में। और जो नाउन के बारे में बात करे वो अपने आप में क्या होता है? एडजेक्टिव। वो अपने आप में क्या होता है? एडजेक्टिव। इसका मतलब ये हुआ अगर डेटरमिनर्स नाउन के बारे में डिटरमाइन करेंगे और नाउन के बारे में कुछ भी खोजबीन करने वाला पर्सन अपने आप में क्या हुआ? एडजेक्टिव। इसका मतलब डेटरमिनर्स किसका पार्ट हुए? एडजेक्टिव का। तो डेटरमिनर्स अपने आप में एक अलग हिस्सा नहीं है, डेटरमिनर्स पार्ट होते हैं एडजेक्टिव का। सो एडजेक्टिव इनके पिताजी हैं, एडजेक्टिव एक पूरा बड़ा कॉन्सेप्ट है एंड डेटरमिनर्स उस एडजेक्टिव का ही हिस्सा होते हैं। इसीलिए एक प्यारा सा शब्द मैं यहां लिख दूं, प्यारा सा शब्द इस एरो को हटा के लिख दूं कि जो डेटरमिनर्स होते हैं वो असल में, असल में होते हैं पार्ट ऑफ एडजेक्टिव। बातचीत समझ में आई? एक नया शब्द आपके सामने आया था डेटरमिनर्स, उसको मैंने छोटा सा एक्सप्लेन किया। बच्चे डेटरमिनर्स बिल्कुल अलग टॉपिक है, मैं अलग से इसको कराऊंगा, बट अभी नाउन बेसिक के लिए इसको जानना बड़ा जरूरी है। मैं नाउन के साथ साथ आपको नाउन का ही नहीं पूरे इंग्लिश का बेस तैयार करते हुए ये टॉपिक खत्म कराऊंगा। तो जरा दोबारा से मेरे साथ साथ एक बार कनेक्ट करना। नाउन से, ये नाउन है हमारा, ये हाथ मेरा नाउन है। नाउन से पहले आकर जो नाउन को डिटरमाइन करें इनको बोलते हैं डेटरमिनर्स। और अगर ये डेटरमिनर्स नाउन से पहले आकर नाउन को डिटरमाइन करेंगे तो बच्चे डेटरमिनर्स किसके बारे में बातचीत करेंगे? नाउन के बारे में। और जो नाउन के बारे में बातचीत करे वो अपने आप में शब्द क्या होता है? एडजेक्टिव। इसलिए डेटरमिनर्स किसका पार्ट हुए? एडजेक्टिव का। बात पल्ले पड़ी, बिल्कुल धीमे धीमे समझा रहा हूं, बिल्कुल समझ आते हुए चलेगी, ठीक है जी। चलिए बातचीत करते हैं आगे। इसीलिए मैंने एक बच्चे से पूछा, एक बच्चे से पूछा, बेटा अपने आप में इस माई की पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है?
उस बच्चे ने एडजेक्टिव जवाब दे दिया। उसने बोला देखो सर, फ्रेंड अपने आप में नाउन हुआ तो ये अपने आप में एडजेक्टिव हुआ। मैंने बोला सही। मैंने दूसरे बच्चे से पूछा बेटा आपको क्या लगता है इसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? उसने बोला सर मुझे तो ये डिटरमिनर लग रहा है। क्यों? कहता है डिटरमाइन कर रहा है। किसका फ्रेंड भाई, किसका? कहता है my friend, your friend, his friend, her friend, their friend. कहता सर ये तो डिटरमाइन करते हैं, तो ये तो डिटरमिनर्स हुए। मैंने बोला वेरी गुड। और डिटरमिनर्स किसका पार्ट हुए बच्चे? एडजेक्टिव का। तो चाहो तो आप इस माई को एडजेक्टिव बोल दो, या चाहो तो आप इसका टेक्निकल टर्म्स में आप इसको बच्चे डिटरमिनर बोल दो। One and the same thing, आप पर डिपेंड करता है आप उसे कैसे लेकर चलते हो। क्लियर, क्लियर हो गया जी? बातचीत बिल्कुल समझ में आती है, बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। अब ध्यान देना, जो यहां तक मैंने बात की, तो नाउन से पहले एडजेक्टिव हो या डिटरमिनर, इस तरीके की बातें लिखी जा सकती। सर आपने ये समझाया क्यों, मैंने ये क्यों समझाया, मेरा जवाब सुनो बच्चे। कई बार बच्चा क्या करता है, राम लाइक्स माय फ्रेंड, तो राम लाइक्स हुम, राम लाइक्स हुम, तो बच्चा कहता है राम लाइक्स माय फ्रेंड। तो मैंने बोला बेटा नाउन क्या है? कहता है my friend. My friend noun नहीं है डियर, फ्रेंड नाउन है और माई वहां पर डिटरमिनर या उसको क्या बोलोगे, एडजेक्टिव है। उस वहम से आप बाहर आ जाओगे। बात समझ आई मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा था? क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं। आशुतोष, हाँ बच्चे याद है, आशीष याद है मुझे, याद है बच्चे। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, हटाते हैं इसको। <clears throat> हटाते क्या इसको लिखा रहने देता हूं, आप कॉपी करोगे। अब आगे बातचीत को ध्यान से सुनो। तो बेटा मुझे एक बात बताओ, स्टेप वन और स्टेप टू में क्या फर्क हुआ? स्टेप वन में मैंने आइडेंटिफिकेशन हु, हुम और व्हाट से बता दी, ठीक है। स्टेप टू में मैंने क्या किया, नाउन और प्रोनाउन भी आपको कंफ्यूज कर सकते हैं और डिटरमिनर और एडजेक्टिव भी कंफ्यूज कर सकते हैं। अब आ जाओ, जो मैंने बेस्ट और लिखा था, हो सकता है बच्चे इसी सेंटेंस को सपोज मैं ऐसे लिख दूं, Ram likes my best friend, Ram likes my best friend. अब ध्यान से सुनो, कोई गल नहीं जी, राम अपने आप में नाउन हुआ, who likes का रिप्लाई आ गया। Ram likes whom, Ram likes whom, आप बोलोगे my best friend. अब इसमें ध्यान से सुनो बच्चे, राम लाइक्स हुम, तो दो सेकंड के लिए इनको हटा के देखो। अब बताओ, राम लाइक्स हुम, फ्रेंड, तो फ्रेंड क्या हुआ, नाउन। अच्छा वो फ्रेंड कैसा है, बेस्ट फ्रेंड। तो डियर आप ध्यान से देखो तो ये बेस्ट अपने आप में किसमें डिटेल ऐड कर रहा है, फ्रेंड में। तो बेस्ट अपने आप में क्या हुआ, एडजेक्टिव। अच्छा फिर आपने क्या किया, कौन सा best friend, my best friend. तो इसका मतलब डियर अपने आप में ये माई उसको क्या करने के लिए आया, डिटरमाइन करने के लिए। या तो आप इसे डिटरमिनर बोलो या एडजेक्टिव बोलो, कोई गल नहीं। इसका मतलब इस बार इस नाउन के पास, इस नाउन के पास एक एडजेक्टिव है या दो एडजेक्टिव हैं। आपने बोला सर एक नहीं दो एडजेक्टिव हैं। इसका मतलब कहानी यहां तक ये जुड़ी बच्चे, जब आप नाउन से पहले, नाउन से पहले डिटरमिनर या एडजेक्टिव यूज करते हैं क्लियर हो गया? तो हो सकता है वहाँ डिटरमिनर भी यूज हो जाए और इसके साथ साथ क्या यूज हो जाए, एडजेक्टिव भी यूज हो जाए, अपने को कोई फर्क नहीं पड़ता। क्लियर हो गया? कोई फर्क नहीं पड़ता। बातचीत को एक एग्जाम्पल से और समझो। मैंने यहाँ लिखा he sang my favourite song, he sang my favourite song, उसने गाया बट मेरा फेवरेट सॉन्ग। ये ध्यान दो बच्चे, ये प्रोनाउन हुआ, ठीक है, ये वर्ब हुई, ठीक है। ही सैंग व्हाट, बेटा हु या हुम तो नहीं बोलूँगा, सॉन्ग है, वो पर्सन तो है नहीं कि मैं हु और हुम का रिप्लाई मांगू, तो मुझे जरा आंसर आने दो। He sang what my favourite song, he sang what my favourite song. तो डियर इसमें मेन अपने आप में नाउन क्या हुआ, सॉन्ग। अच्छा वो सॉन्ग कैसा था, फेवरेट था, इसका मतलब ये फेवरेट इसमें डिटेल ऐड कर रहा है, और जो नाउन में डिटेल ऐड करे क्या होता है, एडजेक्टिव। अच्छा किसका फेवरेट था, मेरा फेवरेट था, तो इसका मतलब आप उसको डिटरमाइन कर रहे हो, तो ये आने वाली चीज माई अपने आप में डिटरमिनर या क्या हुआ, एडजेक्टिव, आपकी मर्जी, कुछ भी बोलो, ठीक है। सपोज मैं माई को हटा के यहाँ हर लिख दूँ, he sang her favourite song, आपने बोला की फर्क पैंदा है भाई साहब, अब भी ये सेम है, डिटरमिनर बोल दो या बच्चे आप इसे एडजेक्टिव बोल दो। तो नाउन से पहले बच्चे कितने भी एडजेक्टिव आए कोई गल नहीं जी, कोई फर्क नहीं पैंदा, कुछ फर्क नहीं पड़ता, आप इस चीज को समझ के चल रहे हैं। क्लियर हो गया पक्का? तो हमने बोला ही सैंग what, what का रिप्लाई आया हर फेवरेट सॉन्ग, तो आप इस चीज को मेंशन कर गए। अब बातचीत को ध्यान से समझो बच्चे, मैंने पहले स्टेप में आपको इस चीज का ज्ञान दिया, दूसरे में मैंने ये चीज और आपको ये चीज क्लियर करके दी कि नाउन से पहले जो एक्स्ट्रा चीजें आप लिखी हुई देखते हो ये क्या होती है। आसान है, चलो बातचीत आगे बढ़ाते हैं। एक एग्जाम्पल और समझो। मैंने बोला he, he has bought a book, he has bought a book. अब ध्यान से सुनना, who has bought a book, आपने बोला ही, तो बेटा ही नाउन तो नहीं है, तो वो क्या हो गया, प्रोनाउन हो गया, क्योंकि नाउन को रिप्रेजेंट कर रहा है, सही है। अब मुझे बताओ जरा, हैज हेल्पिंग वर्ब हुई, बॉट मेन वर्ब हुई, कल की क्लास में जिक्र हुआ था। अब मुझे बताओ he has bought what, he has bought what, a book. अब आपका आंसर आया अ बुक। बेटा ये अपने आप में बुक क्या हुई, नाउन, ठीक है। अब उस नाउन के लिए आपने उस नाउन के बारे में जानकारी किससे दी, ए से, और इन्हें हम बोलते हैं अपने आप में क्या, आर्टिकल। इन्हें हम अपने आप में क्या बोलते हैं, आर्टिकल्स। आर्टिकल्स भी बहुत बेहतरीन और गजब का टॉपिक है जिसको हम सेपरेट करने ही वाले हैं आगे जाके। तो बातचीत जरा ध्यान से सुनो। इसका मतलब ये हो सकता है बच्चे आपको नाउन से पहले क्या दिखाई दे सकता है, एडजेक्टिव। आपको हो सकता है नाउन से पहले क्या दिखाई दे सकता है, डिटरमिनर, या हो सकता है आपको नाउन से पहले दिखाई दे सकते हैं आर्टिकल।
तो नाउन से पहले एक नहीं आपको तीन चीजें दिखाई दे सकती हैं। जरा मेरे साथ साथ रिपीट करना। नाउन से पहले क्या दिख सकता है? एडजेक्टिव। क्या दिख सकता है? डिटरमिनर। क्या दिख सकता है? आर्टिकल। तो आपको इन चीजों का ध्यान रखना है, कहीं आप उनको भी ना नाउन बोलना स्टार्ट कर दें कि सर what का रिप्लाई आ रहा है, चल वो भी नाउन हो गया, ऐसा नहीं है। तो स्टेप नंबर कौन सा कवर हुआ? टू। तो मुझे जरा बात बताओ बेटा, नाउन आइडेंटिफिकेशन के कितने स्टेप कंप्लीट हुए? दो। तो क्या सर नाउन आइडेंटिफिकेशन कंप्लीट हुई? नहीं बचे। नाउन पढ़ने से पहले, ठीक है, हर तो प्रोनाउन होता है सर। हेमंत जी, ओ मेरे बच्चे, बेटा ये प्रोनाउन नहीं होते, आप लोगों ने रट लिया है ये प्रोनाउन होते हैं। बच्चे पता है क्या करते हैं? देखो हेमंत ध्यान से सुनो बेटा, कहते हैं she हर हर, हाँ कहता है दे there them. मैंने बोला फिर कहता है we our अस, फिर I my me we our us. ये सब बकवास बाजी है मेरे बच्चे। ये जो होता है ना यहाँ दे there them, तो बेटा ये there pronoun नहीं होता, ये देयर डिटरमिनर बोलते हैं इसको, या आप एडजेक्टिव बोलो इसको। प्रोनाउन में पढ़ाऊंगा ये बातें मैं, ठीक है जी। बच्चे का डाउट था, मैंने बता दिया। इन चीजों पे ध्यान दो बच्चे। और कल की क्लास नहीं ली शायद तुमने हेमंत, कल बच्चे मैंने क्या बताया था एक बात बताओ, किसी का चेहरा पार्ट्स ऑफ स्पीच डिसाइड नहीं करता, उसका फंक्शन ही पार्ट्स ऑफ स्पीच डिसाइड करता है। सो ध्यान से सुनो, देखो दीपक ने बहुत बढ़िया आंसर दिया, क्लियर हो गया ना सर। पोजेसिव डिटरमिनर्स हम इन्हें कह सकते हैं, पोजेसिव एडजेक्टिव्स हम इन्हें कह सकते हैं। वेरी गुड बच्चे, सही आंसर। तो ध्यान से सुनो, मैंने क्या बोला आपको, मैंने ये बात बोल के चली है कि जो फेस है, जो चेहरा है, वो नहीं बताए गए क्या है, उसका सेंटेंस में फंक्शन ही डिसाइड करेगा कि सेंटेंस में वो फंक्शन किस चीज का कर रहा है। क्लियर हो गया ना बेटा। तो यहां पर ये प्रोनाउन नहीं है हर, ये एडजेक्टिव है। दूसरा ध्यान से सुनो, अगर मैं कहता हूं my book, my book, तो बच्चे बुक है, किसकी है? माई, तो वो उसका डिटरमिनर मतलब एडजेक्टिव हुआ। आसान कहानी होगी ना, समझ आया बच्चे? हेमंत का ही डाउट था। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चे। तो हमने नाउन आइडेंटिफिकेशन के कितने स्टेप कवर कर लिए? दो स्टेप। दूसरी बात, जिनकी इंग्लिश बेहद वीक है बच्चे, जैसे ही क्लास खत्म होगी ऐप पर सेव होने वाली क्लास टू टाइम्स देखो। याद रखना, सीख कर दम लेना है, इस नियत से बैठना। अरे जरूरी है क्या है हर बात एक बार में समझ आ जाए? बच्चे अलग अलग है आपका लेवल। एक बार एक बच्चे को एक बात में बात समझ आ जाती है, दूसरे को दो बार में आती है, तीसरे को तीन बार में। बेटा समझ सबको आती है, बस लगन देखी जाती है कौन समझ कर छोड़ता है और कौन समझने से पहले हिम्मत तोड़ता है। तुम देख लो तुम किस कैटेगरी में हो, तो तुम इस कैटेगरी में होगे सर हम समझ के दम लेंगे, चाहे एक बार देखें क्लास को, चाहे दो या तीन, कितनी बार भी। जब हम पढ़ा पढ़ा के बोर नहीं होते तो तुम पढ़ पढ़ कर कैसे बोर। चलिए इसी स्माइल के साथ आगे बढ़ते हैं। फटाक से आप कॉपी करो, कॉपी साथ साथ आप चलाई रखे होगे, फिर मैं इसको हटाता हूं। <clears throat> एक मिनट का समय है, फटाक से कॉपी करो बेटा।
ठीक है जी, देखो बच्चे, और अभी मैंने ये छोटे छोटे लेवल पे बात की बेटा, इनकी बातें, इनकी बातें मैंने बहुत छोटे छोटे लेवल पे बताया है। जैसे जैसे मैं इन टॉपिक्स के पे आऊँगा ना और इन टॉपिक्स की चर्चा करूँगा, तब देखना बहुत सारी बातें आपके सामने आएँगी। एक बच्चा पूछ रहा है बाई हुम का क्या होगा? कमल बेटा बाई हुम का क्या होगा वो मेरा जस्ट अभी आने वाला है स्टेप आगे। बाई हुम का क्या होगा ना, नाउन में ही मैं बताऊँगा बाई हुम क्या होता है। बाई वहाँ प्रपोजिशन है, प्रपोजिशन के कॉन्सेप्ट में मैं समझाऊँगा बेटा। चलिए जी, अब करते हैं बातचीत को जरा आगे कंटिन्यू। मैं यहाँ तक हटाता हूँ। सो नाउन आइडेंटिफिकेशन के दो स्टेप हमारे कंप्लीट हुए। आप आराम से कॉपी करना, क्लास के बाद भी क्लास आपके पास सेव है। अब मैं बात करता हूँ डियर स्टेप नंबर थर्ड की। क्या नाउन आइडेंटिफिकेशन पूरी हो गई? बेटा इतनी जल्दी नहीं, मैंने आपको पहले ही प्रॉमिस किया था मैं आपको नाउन वो नहीं पढ़ाने वाला जो आज तक आप पढ़ते आए हो। फिर बेसिक टू एडवांस लेवल किस बात का हुआ? मैं आपको वो नाउन पढ़ाने वाला हूँ जो अंत करेगा इंग्लिश का, इसके बाद आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्लियर हो गया ना बच्चे? चलिए आगे देखते हैं। अब बातचीत करते हैं हम नाउन आइडेंटिफिकेशन के स्टेप नंबर थर्ड की। Noun identification step number third, दो स्टेप आपको दिमाग में बैठ गए होंगे। Step number third, step number third में आप कंफ्यूज करोगे। देखो मैंने अब क्या-क्या सीरीज दोहराई आपको, noun, pronoun, adjective, determiner, article, इन सब का इफेक्ट मैंने दिखा दिया नाउन पर, है ना। नाउन पर किस किस चीज का इफेक्ट दिखाया कि प्रोनाउन कैसे कंफ्यूज करेगा, एडजेक्टिव कैसे कंफ्यूज करेगा, डिटरमिनर्स कैसे कंफ्यूज करते हैं, आर्टिकल्स कैसे कंफ्यूज करते हैं, उनकी चर्चा हुई। अब सबसे इसमें बच्चा सबसे ज्यादा कंफ्यूज होता है, इसलिए मैं इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूँ बेटा, ये है एडवर्ब। एडवर्ब, एडवर्ब क्या करती है, नाउन में कंफ्यूज करेगी आपको, 100% कंफ्यूज करेगी। जैसे मैंने एक शब्द लिखा होम, और मैंने आपसे पूछा होम क्या है, एडवर्ब या नाउन? होम क्या है, एडवर्ब या नाउन? बताओ तो जरा कमेंट में फटाक से आंसर आने दो। होम क्या है, एडवर्ब है या नाउन है? होम एडवर्ब होता है या होम वर्ड अपने आप में नाउन होता है? बताओ तो जरा। नाउन, नाउन, कोई कह रहा है एडवर्ब, कोई कह रहा है नाउन। अच्छा जी, अच्छा चलिए, अरे वाह, बड़े एक सही आंसर आया मेरे पास। ठीक है, देखो बेटा अब मैं बताता हूँ। अभी अभी आपको थोड़ी देर पहले मैंने समझाया था, मेरे बच्चे जो शब्द आपको देखकर बोलना पड़ जाए उसको कभी मत बोला करो। बोलो सर चेहरे से नहीं पता चलता कि क्या क्या है, फंक्शन डिसाइड करता है कि वो क्या है। The function of the word will decide the parts of speech, not the face of the word. Word का चेहरा नहीं बताएगा आपको उसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच, बच्चे उसका फंक्शन बताएगा सेंटेंस में क्या है। सो विदाउट सेंटेंस लिखे कभी भी पार्ट्स ऑफ स्पीच मत बताया करो। आप बोलो सर डिपेंड करेगा, आप सेंटेंस लिखो, ऐसे तो कुछ भी हो सकता है, क्या पता होम एडवर्ब भी बन जाए और क्या पता होम नाउन भी बन जाए। चलिए गल्ला करते हैं आगे, बातचीत को समझना जरा किस तरीके से बात कर रहे हैं। देखो मैंने आपको समझाया था, मैंने आपको समझाया था कि बेटा जो नाउन होता है, जो नाउन होता है वो अपने आप में हु, होम और व्हाट का रिप्लाई होता है। चलिए जी, ऐसा क्यों? क्योंकि हु, होम और व्हाट से आपको नाम ही पुकारना पड़ता है। अब बातचीत करते हैं जरा बच्चे एडवर्ब की। सर एडवर्ब को कैसे पहचानते हैं? बच्चा बोलेगा सर हम पढ़ तो नाउन रहे हैं, <clears throat> बात सुनना मेरी, सर हम पढ़ तो नाउन रहे हैं तो हम एडवर्ब को पहचानना क्यों सीखें? मैंने वही बोला था बच्चे, जब आप इंग्लिश में किसी भी टॉपिक को उठाते हो तो बाकी के टॉपिक्स भी उस पर इफेक्ट डालते हैं, और जो जितना इफेक्ट डालेंगे मैं सारा वो बेसिक क्लियर करा के दूंगा, मैं तभी आगे बढ़ूंगा। बातचीत सुनो, मैंने आपको बताया था छोटे लेवल पे समझना बेटा एडवर्ब क्या है, फिर हम एडवर्ब टॉपिक में ही चर्चा करेंगे एक्चुअल में एडवर्ब क्या है। एडवर्ब का सीधा रिलेशन होता है बच्चे एक्शन से, याद रखना एडवर्ब का सीधा रिलेशन होता है एक्शन से। ध्यान से सुनो, जो नाउन या प्रोनाउन के बारे में डिटेल्स दे वो एडजेक्टिव है, जो नाउन या प्रोनाउन के बारे में डिटेल्स दे वो एडजेक्टिव है, और जो एक्शन के बारे में डिटेल्स दे वो एडवर्ब है। छोटे दर्जे पे, अदरवाइज एडवर्ब बच्चे कंजंक्शन में भी डिटेल ऐड करती है, प्रपोजिशन को भी क्वालिफाई करती है, होल स्टेटमेंट को भी क्वालिफाई करती है, बहुत सारी चीजें हैं, उनकी चर्चा नहीं करेंगे, चर्चा सिर्फ उतनी होगी जितना इफेक्ट नाउन पर होगा। तो अभी छोटे बच्चों के लिए मुझे जरा एक बार छोटे बच्चे की तरह बताओ, एडवर्ब किसमें डिटेल ऐड करती है? एक्शन में। और नाउन में डिटेल ऐड कौन करता है? एडजेक्टिव। और एक्शन में कौन डिटेल ऐड करता है? एडवर्ब। चलिए बातचीत को आगे बढ़ाओ, मुझे एक बात बताओ, एडवर्ब अगर एक्शन में डिटेल ऐड करेगी तो एक्शन में क्या-क्या डिटेल ऐड हो सकती हैं? एक्शन कब हुआ, एक्शन कैसे हुआ, ठीक है, सपोज एक्शन कब हुआ, कब का मतलब आप आए थे, तो आप कब आए थे, कब आए आप, तो ये आपके एक्शन का ही डिटेल हुआ। आपने खाना खाया था, कब खाया था, आप दौड़े थे, कैसे दौड़े थे। सो ये चीज की जितने भी एक्शन से रिलेटेड डिटेल्स होंगी, एक्शन से रिलेटेड, वो सब क्या होंगी, एडवर्ब। दूसरा सुनो, कहां गए थे तुम, कहां, वेयर, आप गए थे, कहां गए थे, तो वो भी अपने आप में किसमें डिटेल ऐड कर रहा है, एक्शन में। सो डियर, when का रिप्लाई, how का रिप्लाई, वेयर का रिप्लाई, ये सब अपने आप में क्या बनने वाले हैं, एडवर्ब बनने वाले हैं। चीजें समझ आ गई? सो यही चीजें यहां पर बनती हैं एडवर्ब। अभी छोटे दर्जे पे समझा रहा हूं। व्हेन का रिप्लाई, how का रिप्लाई, when, how, where, ठीक है, ये सब चीजें यहां पर आ जाती हैं। बाकी फ्रीक्वेंसी भी एडवर्ब होती है, उनके बारे में एडवर्ब की टाइप्स के बारे में चर्चा नहीं कर रहा हूं बेटा। एडवर्ब ऑफ प्लेस होती है, ठीक है, एडवर्ब ऑफ मैनर होती है, एडवर्ब ऑफ टाइम होती है, ये चीज यहां पर मेंशन। क्लियर हो गया? तो छोटे दर्जे पे हमने देखा। अब देखो इस चीज का इफेक्ट यहां कैसे आने वाला है। चलो बच्चे पता करते हैं होम अपने आप में क्या था। अब समझ आएगा आपको मैंने ये step number third noun identification में क्यों लेके आया। बातचीत को जरा ध्यान से समझो। मैंने बोला, मैंने बोला ही, ही लाइक्स, या ही की जगह नाउन लिख देता हूं, प्रोनाउन की जगह मैंने लिख दिया Rohit. Rohit likes his home, Rohit likes his home. चलिए जी पता करते हैं बच्चे इसमें अपने आप में होम क्या है। मुझे जरा सोच विचार करके बताओ। Who likes his home, आपने बोला रोहित, तो रोहित अपने आप में क्या हुआ, नाउन। लाइक्स अपने आप में क्या हुई, वर्ब। बातचीत आगे समझो। रोहित लाइक्स what, Rohit पसंद करता है, क्या पसंद करता है, रोहित लाइक्स what, आपने बोला his home. तो इसको जरा हटाओ दो सेकंड के लिए बेटा, अब भी तो डिटेल है अपने आप में। रोहित लाइक्स what, home, तो व्हाट का रिप्लाई अपने आप में होम हुआ, तो ये अपने आप में क्या हुआ, नाउन। अब मैंने बोला किसका होम, his home, तो डिटेल जरा आगे करके देखो, जो नाउन के बारे में डिटेल ऐड करे, आप इसको मैंने क्या बोला था अभी अभी, डिटरमाइन कर रहा है, डिटरमिनर बोल दो, और या क्या बोल दो, एडजेक्टिव बोल दो, क्योंकि बेटा डिटरमिनर अपने आप में किसका पार्ट होते हैं, एडजेक्टिव का पार्ट होते हैं। आसान हुई कहानी। इन टॉपिक्स को हम बाद में पढ़ेंगे, बट छोटे लेवल पे अभी देख के चलो, ठीक है जी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गजब बेटा। कभी भी चेक करना, ऑनलाइन में जितना बढ़िया रिस्पॉन्स आपके बैच का है किसी बैच का नहीं है। बहुत साल हो गए यार पढ़ाते हुए, बहुत साल हो गए, इतने सालों में यही जाना है कि बच्चे को सीरियस कैसे करना है। तो आप अपने गुरु पे भरोसा रखो, थोड़े दिन में मैं आपको सीरियस कर जाऊंगा, इतना सीरियस कि घर बैठे आपको वाकई में फील होगा आप मुझे स्क्रीन पे नहीं, आप अपने गुरु के सामने बैठ के पढ़ रहे हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने बोला रोहित लाइक्स his home, तो होम अपने आप में नाउन हुआ, ये आने वाली चीज हिज अपने आप में डिटरमिनर या एडजेक्टिव हुई। बेटा his pronoun नहीं है यहां, कहीं एग्जाम में पार्ट्स ऑफ स्पीच पूछे और तुम हिज को कह दो अरे प्रोनाउन है, बेटा वहीं के वहीं गड़बड़ हो जाएगी। यहां ये डिटरमिनर या एडजेक्टिव है क्योंकि नाउन से पहले उसके बारे में डिटेल ऐड कर रहा है। आसान हुई कहानी, तो यहां his pronoun नहीं है। कहीं तुम सोचो अरे सर देखो ना ही, his, him, S को इसलिए मैंने बोल दिया प्रोनाउन है यहीं से आया, ऐसा नहीं बच्चे, ठीक है। अभी देखा था ना छोटे एक बच्चे ने गलती कर दी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसको याद रखना, यहां पे his pronoun नहीं, डिटरमिनर या एडजेक्टिव है। बातचीत आगे बढ़ाते हैं। अब होम यहां पर नाउन है, मैंने बोला he went home, he went home, he went home, तो वो घर गया था। आपको बातचीत समझ आती है, बात समझ ये आती है बच्चे who went home, तो आपने बोला ही, तो बच्चे ही नाउन तो नहीं, बट सर who का रिप्लाई तो है तो नाउन होना चाहिए, नाउन तो नहीं, नाउन को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो अपने आप में ये क्या हो गया, प्रोनाउन। बहुत बढ़िया। चलिए he went अपने आप में क्या हुई, वर्ब। अब बात बताओ बेटा, बात बड़ी गहराई की है, एकदम चुप, ध्यान दो जरा, मुझे बताओ he went what, he went what, मजा नहीं आ रहा यार, व्हाट का रिप्लाई तो नहीं बन रहा। He went what, logical कोई सेंस नहीं आ रही ना व्हाट से, फिर क्या करें यार, सर what का रिप्लाई तो नहीं बन रहा ये होम। मैंने बोला क्यों नहीं बन रहा, कहते हैं यहां तो बन रहा है, he likes what, he wants what, ये तो व्हाट का रिप्लाई वहां दे पा रही है, बट ये वर्ब, ये वर्ब what का रिप्लाई नहीं दे पा रही। क्यों? He went what, he went what home, गलत हुआ। तो मैंने बोला किसका रिप्लाई है, चेहरे की स्माइल और तुम्हारा आंसर बता रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गॉड ब्लेस you all, बहुत अच्छे से रिस्पॉन्स है। ठीक है जी, ध्यान से सुनो बच्चे, इसका नहीं आ रहा। मैंने बोला फिर क्या करें, कहता है सर when का रिप्लाई आ रहा है, he went when. नहीं सर टाइम थोड़ी ना है। मैंने बोला सही है। He went how, नहीं। मतलब he went where, smile आ गई ना, पता चल गया शैतानों तुम्हें, वेरी गुड। तो he went where, he went where home, इसका मतलब आने वाला होम अपने आप में किसका रिप्लाई हुआ, वेयर। अगर वो वेयर का रिप्लाई है डियर, तो वो नाउन नहीं, वो तो फिर डिटेल ऐड कर रहा है किसमें, एक्शन। गया, कहां गया, कैसे गया, कब गया, कितनी बार जाता है, किस तरीके से जाता है, ये सब कब कब जाता है, ये सब एक्शन की डिटेल है। और एक्शन की डिटेल अपने आप में क्या होती है? एडवर्ब। वेरी गुड। इसका मतलब होम यहाँ नाउन नहीं है, होम यहाँ फंक्शन कर रहा है किसका? एडवर्ब का। इसलिए याद रखना, चेहरे पे मत जाना, चेहरे अक्सर धोखा देते हैं। काम से पहचानो इंसान को, चेहरे से नहीं। जिसका जितना भोला चेहरा, आखिर में चोर वही निकलता है। सीआईडी देखते हो तो हम आगे बढ़ो। So he went where home, इसका मतलब बच्चे होम अपने आप में यहाँ एडवर्ब है, नाउन नहीं है। क्लियर हो गया? विनय गलत आंसर दे रहा है बेटा, तू गलत आंसर दे रहा है, ध्यान से सीखो चीजों को। अब बताओ मुझे, तो मुझे जरा दो सेकंड में सोच के ये बताओ, अब समझ गए कि क्यों आपके गुरु ने नाउन पढ़ाते टाइम एडवर्ब का जिक्र किया? वो इसलिए किया ताकि आपसे कभी गलती ना हो लाइफ में। सो बेटा देखते ही जो बोलते थे ना होम क्या नाउन है जी, नाउन है, क्यों? नाम है ना, नाम है, होम है, नाउन हो गया, गलत बात। इस तरीके से कभी मत पहचानना। चलिए आगे की कहानी ध्यान से सुनो। तो जब भी हम इन चीजों को देखेंगे तो अपने आप से समझ जाना ये क्या है, क्या नहीं है, क्या बन रहे हैं, क्या नहीं है, और डिटेल कहाँ ऐड हो रही है। एक और एग्जांपल दूं आपको, एक और आज नहीं, चलो जी एक एग्जांपल और देखो। मैंने बोला Rohit, Rohit reached the station, मैंने लिख दिया रोहित रीच द स्टेशन। मुझे जरा ध्यान से सुन के बताओ, Rohit reach the station, who reach the station? Rohit, noun हो। रीच्ड अपने आप में क्या हुई? वर्ब हुई। चलो आगे सुनो, Rohit reached, Rohit reached the station. तो मुझे बताओ जरा स्टेशन की पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? स्टेशन की पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? राजदीप कह रहा है सर नाम लो। बेटा नाम लेने से क्या होगा? और नाम आपके सिलेक्शन के बाद मैं नहीं, हर कोई आपका नाम पुकारेगा, आपका गुरु नहीं, हर कोई आपका नाम पुकारेगा। एक बार सिलेक्शन लो तुम, हर कोई, वो जो रिलेटिव्स तुम्हारे तुम्हारे बारे में बुरा भला बोलते हैं ना, सच्चे दिल से तुम्हारा नाम पुकारेंगे, एक बार सिलेक्शन लो तुम। क्लियर हो गया? चलिए my dear बात करते हैं आगे। बेटा इसी बात, इसी लगन से पढ़ना कि सर आपसे ही नहीं हर कोई हमारा नाम पुकारेगा, हम होंगे सक्सेसफुल। वेरी गुड। तो Rohit reached what, Rohit reached what तो कोई तुक नहीं बना। Rohit reached where the station, इसका मतलब बच्चे ये किसका रिप्लाई हुआ? वेयर। अगर ये वेयर का रिप्लाई है तो ये अपने आप में क्या हुआ? एडवर्ब। ये अपने आप में यहाँ नाउन नहीं है। कई बार बच्चा रट लेता है, अरे ये तो नाउन होता है ना सर स्टेशन, ऐसा नहीं है। क्लियर हो गया? अगर मैं इसको ऐसे कर दूं बेटा, Rohit likes the station, Rohit likes the station, Rohit को वो स्टेशन पसंद है।
ठीक है, अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ रोहित लाइक्स द स्टेशन, बात समझ आई। अब मैं ये बोलूं रोहित, तो हु लाइक्स रोहित, लाइक्स अपने आप में क्या हुई बच्चे, वर्ब। अब एक बात बताओ, Rohit likes where the station, where का तो रिप्लाई नहीं है, किसका रिप्लाई है, व्हाट का। रोहित लाइक्स व्हाट, क्या लाइक है रोहित को? मैंने बोला रोहित लाइक्स गोल्ड, तो Rohit likes what, gold, noun हुआ। Rohit likes what, the station, इसका मतलब स्टेशन अपने आप में क्या हुआ, नाउन हुआ, क्योंकि यहाँ ये किसका रिप्लाई है छोटे, व्हाट का रिप्लाई है। ये है जी करा कहानियाँ, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, दोनों साइड बच्चे सीरियस, बहुत बढ़िया। सर एडमिशन की लास्ट डेट क्या है? बेटा एडमिशन ऐसा है कि जो डेमो क्लास है, मतलब आज जो थर्ड क्लास है वो हम अब से खत्म करेंगे, और मंडे आपको पता है इसके बाद मंडे टू फ्राइडे आपका बैच है। मंडे जो आपकी क्लास होगी वो फिर, अ, यूट्यूब पर लाइव नहीं होगी, सिर्फ ऐप पर लाइव रहेगी। तो तब तक आप आराम से एडमिशन लो, कोई गल नहीं है। क्लियर हो गया? इतनी मिनिमम मैंने जान पूछ के रखी हुई है। आगे देखो बच्चे, तो हमने यहाँ पर गल्ला की जरा चीजों की ये है, और बाद में जाके हम इन चीजों को भी डिस्कस करेंगे बच्चे। ये सब इफेक्ट होते हैं वर्ब्स के, वर्ब्स के इफेक्ट होते हैं ये सब, ये सब इफेक्ट वर्ब्स के होते हैं। ट्रांजिटिव वर्ब्स और इंट्रांजिटिव वर्ब्स याद करो बचपन, ठीक है। मैंने कहा था वर्ब्स के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, कल की क्लास में हुआ, ये सब उनके इफेक्ट होते हैं, बाद में गल्ला करेंगे, अभी नहीं। तो आसान हुआ यहाँ तक। तो नाउन आइडेंटिफिकेशन का स्टेप नंबर थर्ड भी कंप्लीट हुआ, जिसमें एडवर्ब का इफेक्ट है। बेटा अब आपको नाउन आइडेंटिफाई करते टाइम कोई परेशान नहीं कर पाएगा, आप अपने आप नाउन को आइडेंटिफाई कर लोगे। यस और नो? चलिए जी फटाक से कॉपी करो, मैं हटा रहा हूं, कहानी को जरा आगे बढ़ाते हैं। फटाफट से कॉपी करो, कोई वार्तालाप ना करे। डन। चलिए जी, आपके पास सेव रहेगी, सेव रहने वाली ये क्लास, आप आराम से कॉपी करें, कोई गल नहीं। तो नाउन आइडेंटिफिकेशन में हमने तीन चीजें कवर कर ली, अब देखते हैं आगे की वार्तालाप। अब एक बच्चे का जरा ध्यान से देखते हैं, डाउट एक और था, वो डाउट आगे जाके कवर होने वाला है बच्चे, बातचीत समझें। सारी बातें एकदम से नहीं बताऊँगा ना, बिल्कुल आपसे प्रॉमिस किया था मैंने फर्स्ट क्लास में ही कि बिल्कुल जीरो लेवल से आहिस्ता आहिस्ता उठाते हुए लेके चलूँगा। ध्यान दो अभी, देखो डियर, अभी तक अगर मैं आपको एक लिस्ट बना के दूँ, अभी तक मैं अगर एक लिस्ट बना के दूँ तो हमने टॉपिक स्टार्ट किया नाउन, नाउन में टॉपिक नंबर वन हमने किया बेसिक पार्ट। सर नाउन को समझने के लिए इंग्लिश का बेसिक पार्ट, बेसिक हमें कितना चाहिए होगा, मैंने वो कल की बात समझे अगर आगे तो मैंने फिर टॉपिक नंबर टू कराया नाउन आइडेंटिफिकेशन।
Noun identification. बच्चे इस नाउन आइडेंटिफिकेशन में मुझे जरा बताओ कितने स्टेप में कवर किया? Step number one, step number two, step number step number one में बच्चों की तरह तुमने जाना हु, हुम और व्हाट का रिप्लाई नाउन है। स्टेप नंबर टू में देखा कि हु और हुम और व्हाट का रिप्लाई तो नाउन है, हाँ, बट कई बार नाउन की जगह क्या दिख जाएगा? प्रोनाउन। और कई बार नाउन से पहले क्या दिख जाएगा? एडजेक्टिव, डिटरमिनर या आर्टिकल। फिर स्टेप नंबर थ्री में क्या जाना? सर हो सकता है एडवर्ब हमें आकर क्या कर दे, परेशान। हमने इसको जान लिया। तो बेटा ये था हमारा टॉपिक नंबर टू, ये था topic number one. So noun के कितने टॉपिक कवर हुए? सब टॉपिक्स, दो टॉपिक्स कवर हुए। तीसरा बेटा जैसे ही ये चीज होगी ना, जैसे ये चीजें खत्म होंगी, नाउन खत्म होगा, फिर मैं पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराऊंगा, तब आगे बढ़ेंगे। चलिए अब बातचीत करते हैं जरा टॉपिक नंबर थर्ड की। अब मैं आपको लेके आ रहा हूं टॉपिक नंबर थर्ड, नाउन का। ये हमारा टॉपिक नंबर थर्ड है। बेटा ये लिस्ट जरूर बना के चलना, ये लिस्ट जरूर बना के चलना ताकि आपको पता चले नाउन के कितने टॉपिक्स हैं। नाउन नंबर है, नाउन यूनिट है, ठीक है, नाउन की कैटेगरीज आएंगी, नाउन के टाइप्स आएंगे, ठीक है, बहुत सारे टॉपिक्स हैं। तो उनको लिस्ट जब तक ऐसे नहीं बनाओगे ना, सिस्टमेटिक नहीं चलोगे ना, बिखर जाओगे। होता नहीं है कि पता ही नहीं चल रहा कहां क्या है, खिचड़ी है। जैसे यूट्यूब पे आप देखोगे इतना सारे बेहतरीन टीचर्स हैं, अच्छा कंटेंट पढ़ाया हुआ है, बट सिस्टमेटिक वे नहीं है। और सिस्टमेटिक वे से नहीं चलोगे ना तो हंड्रेड परसेंट आपको बहुत बड़ी परेशानी होने वाली, ठीक है। चलिए ये बातें छोड़ दो मेरे बच्चे, छोड़ दो। एक दो बच्चा कह रहा है सर मेरा नाम ले लो प्लीज, मेरा नाम। बेटा कुछ नहीं होना, बताओ मैं आपका नाम लूंगा फिर दूसरा बच्चा बोलेगा मेरा रह गया, मैं किसी एक का नाम लूंगा दूसरे को बुरा लगेगा, इसलिए किसी का नाम नहीं लेता। आपका सबसे प्यारा नाम मेरी नजरों में है the best candidates. आप सबसे बेहतरीन कैंडिडेट हैं जो अपना फ्यूचर बनाएंगे और आपका नाम पूरी दुनिया पुकारेगी, मैं नहीं। आइए my dear बात करते हैं टॉपिक नंबर थर्ड की। अब सर टॉपिक नंबर थर्ड में क्या कराने वाले हैं आप? मैं कराने वाला हूं बेटा नाउन फ्रेज, ठीक है। और नाउन फ्रेज की ब्रैकेट में लिख देते हैं क्या? आइडेंटिफिकेशन। नाउन फ्रेज की क्या? आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। अब हमारे दिमाग में आया, दो मिनट के लिए सोचो, अरे सर आइडेंटिफिकेशन तो आपने करा दी नाउन की। मैंने बोला हाँ, आपने नाउन की आइडेंटिफिकेशन तो करा दी बच्चे, बट नाउन की आइडेंटिफिकेशन में आपने एक प्रॉब्लम ये डाल दी कि जब आप उसको आइडेंटिफाई करना सीख रहे थे तो वो एक एक वर्ड थे, बस एक एक वर्ड से आइडेंटिफाई कर लिया आपने। बट अभी बात कर रहा हूं मैं फ्रेज की, तो आपके लिए एक नया शब्द आ गया फ्रेज। तो नाउन फ्रेज समझने से पहले मुझे किसको समझना होगा? फ्रेज, और उससे ही मैं क्या समझ लूंगा? नाउन फ्रेज। बात बड़ी गहराई की है, ध्यान से सुनना। मैं जरा इसको अब हटा देता हूं।
अब बात करते हैं टॉपिक थर्ड की। देखो डियर, फ्रेज को समझते हैं। जैसे ही हम फ्रेज समझेंगे नाउन फ्रेज समझ आ जाएगी। बेटा अलग से फ्रेज टॉपिक मुझे कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर इस बात को ध्यान में रखना, इसीलिए नाउन को इस तरीके से पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं मैं। ध्यान दो बेटा, अगर मैं नाउन फ्रेज को समझने की कोशिश करूं तो जरा मुझे अच्छे बच्चों की तरह बताओ, हमने देखा था कि जो इंग्लिश लैंग्वेज होती है उसका रिलेशन किससे होता है? साउंड। और साउंड की रिटर्न फॉर्मेशन क्या होती है? लेटर्स। और लेटर्स को अगर जोड़े तो एक मीनिंगफुल साउंड आती है, क्या? वर्ड। बहुत गजब के बच्चे हो। अब ध्यान दो डियर, लैंग्वेज साउंड, साउंड है लेटर्स, और लेटर्स की रिटर्न फॉर्मेशन मतलब जब लेटर्स को आप एक कॉम्बिनेशन में रखते हैं, अरेंजमेंट करते हैं, इन्वेंट्री बनाते हैं, फिर एक मीनिंगफुल साउंड आती है, उसको क्या बोला था? वर्ड। अब ध्यान दो, वर्ड के बाद क्या आता है बेटा? वर्ड के बाद आती है फ्रेज। हमें इसको समझना है, वर्ड के बाद आती है फ्रेज। तो लिस्ट समझ आई? यही लिस्ट से हमें आगे बढ़ना है, ठीक है। वर्ड के बाद आती है फ्रेज। तो ये सर फ्रेज आखिरकार है क्या? बातचीत समझो जरा नीचे आके। बेटा फ्रेज क्या होती है? सबसे पहला पॉइंट, कलेक्शन ऑफ वर्ड्स। कैसे हो? कलेक्शन ऑफ वर्ड्स। अरे उसने मास्क नहीं डाला हुआ, मास्क लगा के आया करो। कलेक्शन ऑफ वर्ड्स, ठीक है। देखो अभी फ्रेज है कलेक्शन ऑफ वर्ड्स, तो ध्यान दो डियर, लेटर्स के कलेक्शन से एक मीनिंगफुल साउंड क्या बनी? वर्ड। और वर्ड की कलेक्शन से क्या बना? फ्रेज। तो डियर कलेक्शन ऑफ वर्ड्स को क्या कहते हैं? फ्रेज। आहिस्ता आहिस्ता पॉइंट सुनना, फिर मैं बातचीत को करता हूं आगे। देखो नेक्स्ट, फ्रेज के पास कोई भी अपना सब्जेक्ट नहीं होता और कोई भी अपनी वर्ब नहीं होती। बातचीत जरा ध्यान से समझो। सब्जेक्ट किसका होता है? वर्ब का। अरे जब सब्जेक्ट ही नहीं तो वर्ब नहीं, क्योंकि वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए और सब्जेक्ट को वर्ब चाहिए। छोटी सी बात है, आपके पल्ले पड़ेगी। वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए, सब्जेक्ट को वर्ब चाहिए। जब फ्रेज के पास सब्जेक्ट ही नहीं है तो फ्रेज के पास वर्ब भी नहीं होगी। No subject no verb. Collection of words होगी, उसके पास कोई अपना सब्जेक्ट नहीं होगा, कोई अपना उसके पास वर्ब नहीं होगी। बातचीत को समझते हैं सर, कैसे हम इस चीज को समझने की कोशिश करें। देखो डियर, मैंने एक स्टेटमेंट लिखी, suppose Rohit sang my favourite song, ठीक है, इस बात को समझना जरा। हाँ वेरी गुड, आऊँगा बेटा उस बात पे, विश्वम आऊँगा बेटा उस बात पे। Rohit sang my favourite song, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे लिखा रोहित नाउन हुआ, क्यों? Who sang my favourite song, ठीक है, ये अपने आप में क्या हुई? वर्ब हुई, सही है। अब दो सेकंड के लिए, दो सेकंड के लिए मुझे जरा इस बात की डिटेल्स आगे दे। Rohit sang what, Rohit sang what, तो आपका आंसर आया my favourite song. मतलब Rohit sang what, my favourite song. तो डियर अब इस बात को जरा समझने की कोशिश करो, जो ये तीनों शब्द हैं ये आखिरकार है क्या? आपने बोला सर सॉन्ग रहा नाउन, मैंने बोला बहुत अच्छे बच्चे। फेवरेट अपने आप में है सर एडजेक्टिव, मैंने बोला गजब कर दिया। मैंने बोला माई क्या है सर? माई को आप डिटरमिनर बोल दो या आप इसको भी कह सकते हैं एडजेक्टिव। आसान हुआ, यहाँ तक हम पहुँच चुके हैं। और एक चेंज देखो आप अपने आप में बेटा, आप एक एक शब्द की पार्ट्स ऑफ स्पीच बता पा रहे हो, एक एक शब्द को बता पा रहे हो, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है। इससे बेहतरीन तरीका क्या होगा? क्लियर हो गया शुभम? ठीक आंसर है बेटा, अभी उस पे आ रहा हूँ। Rohit sang my favourite song, तो मैंने बोला Rohit sang what my favourite song, so मैंने उस चीज को बोल दिया, सही है। अब देखो मैं क्या करने वाला हूँ सर, ये फ्रेज कैसे बनी, ध्यान दो। अब मैंने क्या किया कि जो व्हाट का रिप्लाई है उस व्हाट के रिप्लाई में मैंने खाली सॉन्ग को नहीं लिया, my favourite song को कंसीडर कर लिया। मैं बोला ऐसा क्यों? ध्यान दो बेटा, ये एडजेक्टिव किसके लिए आए हैं? नाउन के लिए। सो नाउन के बगैर क्या अधूरे हैं? एडजेक्टिव। नाउन के बगैर एडजेक्टिव अधूरे होते हैं। इस बात को ध्यान से समझो। कैसे समझोगे? दो सेकंड के लिए मैं यहाँ से सॉन्ग को हटा दूँ, देखो अब बताओ, रोहित सैंग व्हाट, कहता my favourite, my favourite क्या? तुम्हारा my favourite क्या? आगे तो बोल। इसका मतलब ये हुआ बच्चे, जब एडजेक्टिव तो आ गया, हाँ, तो उसका नाउन तो लिखो। तो इनका जो लीडर है अपने आप में वो क्या है? सॉन्ग है। तो अपने आप में क्या है? नाउन है। है ना दिमाग में बात? इसका मतलब जो ये एडजेक्टिव्स हैं वो इस सॉन्ग के लिए ही आए हैं। वेरी गुड। तो बेटा जो एडजेक्टिव हैं वो सॉन्ग मतलब नाउन के लिए आए हैं। सो वो एडजेक्टिव किसके साथ जुड़े हुए हैं? नाउन के साथ। तो क्यों ना इस बार इन एडजेक्टिव्स को इस नाउन के साथ ही रखूँ और यहाँ पर एक बॉक्स बना लूँ। ठीक है जी, क्यों ना उन my favourite दोनों एडजेक्टिव को उस नाउन के साथ ही रखूँ और एक बॉक्स बना लूँ। ठीक है, मुझे बताओ जरा इस बॉक्स में कितने वर्ड हैं? आपने बोला सर तीन वर्ड हैं, एक दो तीन। इस बॉक्स में कितने वर्ड हैं? आपने बोला सर तीन वर्ड हैं।
एक, दो, तीन। वेरी गुड। तो अगर ये तीन वर्ड हैं तो अपने आप में ये क्या बन गई? कलेक्शन। मैंने बोला किसकी बन गई? वर्ड्स की। पहली बात। दूसरी, क्या इसका अपना कोई सब्जेक्ट? इसमें कोई सब्जेक्ट नहीं है बेटा। क्या इसमें कोई वर्ब? कोई वर्ब नहीं है, इसका कोई वर्ब कोई सब्जेक्ट नहीं। आसान हुआ, ठीक है। तो ये तीन वर्ड की अपने आप में क्या बनी? कलेक्शन। और जो वर्ड्स की कलेक्शन हो उसको क्या बोलते हैं? फ्रेज। इसका मतलब अगर इन तीनों को मैं एक साथ देखूंगा तो इसको मैं क्या बोलूंगा? फ्रेज। आसान हुई कहानी। अब यहां तक समझने की कोशिश करो मैंने क्या है ना बेटा, इन बातों को समझा करो। जैसे सपोज करो मैं ये लिख दूं रोहित एंड मोहन, मैं लिख दूं रोहित एंड मोहन। बेटा रोहित को देखोगे अलग, एंड को देखोगे अलग, मोहन को देखोगे अलग। वेरी गुड। मैं कह रहा हूं अलग अलग मत देखो, तीनों को एक साथ देखो। अलग अलग मत देखो, तीनों को एक साथ देखो। तो आपने बोला सर तीनों को एक साथ देखोगे तो ये क्या बनेगी? फ्रेज। तीनों को एक साथ देखोगे तो ये क्या बनेगी? फ्रेज। आसान हुई ना कहानी। यही चीज मैं आपको वहां समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जब आपने व्हाट का रिप्लाई दिया तो व्हाट के रिप्लाई में खाली ना सॉन्ग नाउन नहीं बोला, आपने बोला my favourite song. मुझे जरा आंसर करो, who sang my favourite song? आपका आया Rohit. Rohit sang what? My favourite song. Rohit sang what? My favourite song. My adjective हुआ, फेवरेट एडजेक्टिव हुआ, और सॉन्ग उसमें अपने आप में क्या हुआ? नाउन। अलग अलग देखोगे तो ये मैंने बोला अगर व्हाट के रिप्लाई में कवर करोगे तो तीनों एक साथ हैं। क्यों? क्योंकि बच्चे एडजेक्टिव किसके लिए आता है? नाउन के लिए। तो मालिक कौन है? नाउन। तो एडजेक्टिव किसके साथ जुड़ा है? नाउन के साथ। मैंने बोला उसको उसके साथ जुड़ा रहने दो। अगर जुड़ा रहने दोगे तो व्हाट का रिप्लाई ये सारा का सारा बनेगा। वेरी गुड। तो वो क्या बनेगी? फ्रेज। बढ़िया। देखो अब जब इन तीनों इस वर्ड में मैं इस फ्रेज में मेन देखता हूं तो मेन लीडर कौन है? मेन लीडर ये नहीं, मेन लीडर ये नहीं, मेन लीडर ये सॉन्ग है। इसका मतलब जो हम बात कर रहे हैं वो किसके बारे में बात कर रहे हैं? सॉन्ग के। मेन वहां पर सॉन्ग है, मेन ये नहीं है बच्चे। ठीक है जी, पहली बात। इसका मतलब जो ये फ्रेज बनाई है ये किसके दम पर खड़ी हुई है? ये इस नाउन के दम पर वहां खड़ी हुई है। अगर ये नाउन नहीं तो इस फ्रेज का कोई वजूद नहीं। इस बात को दिमाग में बैठाओ। अगर मैं यहां से ये सॉन्ग हटा दूं तो इस सेंटेंस का कोई मायने नहीं। Rohit sang my favourite, my favourite, my favourite क्या? कुछ नहीं, तो सेंटेंस गलत हुआ। अगर सॉन्ग है तो इस फ्रेज का वजूद है, अगर सॉन्ग गायब तो इस फ्रेज के कोई मायने नहीं। इसका मतलब इस फ्रेज को खड़ा करने वाला, इस फ्रेज को डिटरमाइन करने वाला, इस फ्रेज को अपने आप में वहाँ प्लेस करने वाला वो नाउन है। अगर नाउन हटा तो फ्रेज हटी। इसका मतलब इस फ्रेज पर अधिकार भी किसका होना चाहिए? नाउन का होना चाहिए। इसीलिए इसको हम बोलेंगे नाउन फ्रेज। एक तीर से दो निशाने। कैसे दो निशाने? आपने ये तो समझ ही लिया, ये तो समझ ही लिया कि फ्रेज क्या होती है, साथ साथ आपने ये भी समझ लिया नाउन फ्रेज क्या होती है। मुझे बताओ फ्रेज क्या है? कलेक्शन ऑफ वर्ड्स। मैंने मैंने बोला अगर फ्रेज कलेक्शन ऑफ वर्ड्स है, अगर फ्रेज कलेक्शन ऑफ वर्ड्स है, ठीक है, तो वो नाउन फ्रेज कब होगी? आपने बोला जब व्हाट का रिप्लाई होगी। भाई नाउन फ्रेज है तो रिप्लाई नहीं चेंज होंगे बच्चे, रिप्लाई नहीं चेंज होंगे, वो व्हाट का रिप्लाई बन जाएगी सर, सिंपल सी बात है। तो वही चीज यहाँ पर आपने मेंशन करके चलनी है। आसान हो गया ना कहानी, वही चीज आपको मेंशन करके चलनी है। इसका मतलब बेटा ये अपने आप में बनी नाउन फ्रेज, ठीक है। चलो एक कहानी एक एग्जाम्पल से और इस बात को जरा आगे समझने की कोशिश करते हैं, ध्यान से सुनो। मैंने बोला Ram bought a decent black shirt. Ram bought a decent black shirt. आंदो जरा आंसर देखो, who bought a decent black shirt, ठीक है, तो आपने बोला सर राम, तो राम अपने आप में क्या हुआ? नाउन, ठीक है, बॉट अपने आप में क्या हुई? वर्ब। अब मुझे बताओ Ram bought what, Ram bought what a decent black shirt. अब ध्यान दो बच्चे, जो मेन है वो क्या है? शर्ट, जो अपने आप में क्या हुई? नाउन, ठीक है। क्या है? ब्लैक शर्ट, एडजेक्टिव कैसी है? डिसेंट ब्लैक शर्ट, ठीक है। ये क्या हुआ? आर्टिकल। इसका मतलब बच्चे ये आर्टिकल किसके लिए आया? नाउन के लिए, ठीक है। डिसेंट ब्लैक क्या है? शर्ट, तो ये भी एडजेक्टिव किसके लिए आया? नाउन के लिए। इसका मतलब ये चीज अब कवर होने वाली है। सो, जब ये चीज मैंने एक साथ देखी तो वन टू थ्री फोर, अगर चार वर्ड को मैं एक साथ देख रहा हूँ तो ये अपने आप में क्या बन गई? फ्रेज। अब मुझे बताओ राम बॉट, ये फ्रेज किसका रिप्लाई है? आपने बोला सर ये तो व्हाट का रिप्लाई आने लग रहा है, तो मैंने बोला Ram bought what a decent black shirt. इसका मतलब अपने आप में ये फ्रेज क्या हुई? नाउन फ्रेज, क्योंकि इसका लीडर कौन है? शर्ट, जो नाउन है। हुआ जी आसान। सो आपने खाली ये नहीं जाना फ्रेज क्या होती है, आपने साथ साथ ये भी जान लिया बच्चे, ये भी जान लिया कि उस फ्रेज का नाउन फ्रेज पहचानने का तरीका क्या होगा। बहुत आसान से बात है। चलिए वोकैब बच्चे मंडे से स्टार्ट करूँगा मैं, वोकैब कराना मंडे से स्टार्ट करूँगा, क्लास स्टार्ट ही वोकैब से क्या करेंगे कुछ दिन तक।
और ये जो भी सैटरडे संडे है, आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जुड़े रहो, English by Jaideep Singh YouTube channel है, मैं उस पर भी वोकैब एक्स्ट्रा वहाँ पर भी कराऊँगा और क्लास में हम मंडे से वोकैब अपनी स्टार्ट करनी स्टार्ट करेंगे। बेटा क्लास में वोकैब जो कराऊँगा वो अलग होगी, जो यूट्यूब पे कराऊँगा वो अलग होगी। उसका रीजन ये है बच्चे, यूट्यूब से भी पढ़ेंगे हम और क्लास में तो वोकैब करेंगे ही करेंगे, तो ज्यादा वोकैब हमारे पास कवर हो जाएगी। इसलिए मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि वोकैब की मैं एक्स्ट्रा क्लासेस भी लूँगा, जो क्लास में होनी है वो क्लास में होनी है, और मंडे से हम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, मंडे से हम स्टार्ट करेंगे। एक बार स्टार्टअप आपका ही ले लिया, मंडे से हम वोकैब भी स्टार्ट करेंगे। चलिए वापसी करते हैं। अब फ्रेज के बारे में कुछ एक गल्ला और कर लें, ध्यान से सुनना। मैंने बोला फ्रेज अपने आप में क्या होती है, कलेक्शन ऑफ वर्ड्स। फिर मैंने बोला फ्रेज का कोई सब्जेक्ट नहीं, कोई वर्ब नहीं, ठीक है। चलो बातचीत आगे बढ़ाओ। एक क्वालिटी फ्रेज में और होती है, क्या क्वालिटी, ध्यान से सुनो। My favourite song, मेरा फेवरेट सॉन्ग। तो ये my favourite song है अपने आप में तीन वर्ड की कलेक्शन है, तो फ्रेज बन गई, ठीक है। क्या ये फ्रेज कंप्लीट मीनिंग दे रही है या इनकम्प्लीट मीनिंग दे रही है? आप बोलोगे सर कंप्लीट मीनिंग तो पूरा सेंटेंस देगा ना। हाँ, फ्रेज कभी कंप्लीट मीनिंग नहीं देगी, फ्रेज कुछ मीनिंग देगी but not complete meaning. So phrase collection of words होती है जिसके पास अपना कोई सब्जेक्ट या वर्ब नहीं होती। दूसरी बात सर वो कुछ मीनिंग तो देगी, हाँ, बट वो कंप्लीट मीनिंग नहीं देगी, क्योंकि कंप्लीट मीनिंग देने का काम सेंटेंस का है, फ्रेज का नहीं है। इसका मतलब ये हुआ some meaning, some meaning not complete meaning. ये नहीं कि डियर वो मीनिंगलेस होगी, मीनिंगलेस नहीं होगी वो, मीनिंग तो होगा बट कंप्लीट मीनिंग नहीं होगा। आप खुद से अब डिस्कवर कर पा रहे हो, आप उसको खुद से जरा <clears throat> पढ़ के देख लो, अपने आप आपको पता चल जाएगा। A decent black shirt, meaning तो है बट कंप्लीट थोड़ी ना बेटा, कंप्लीट मीनिंग देने का काम तो सेंटेंस का हुआ। सो ये तो अपने आप में कोई कंप्लीट मीनिंग नहीं दे रही है, तो इसीलिए यहाँ पर देखो ना, बढ़िया, बहुत अच्छे, तो यहीं से हमने इसका आंसर पकड़ लिया, सम मीनिंग not complete. आगे की खासियत देखते हैं। फिर हमने एक फंक्शन फ्रेज का और लिया, एक फंक्शन फ्रेज का और लिया। क्या फंक्शन लिया? कोई भी फ्रेज जब होगी तो वो फ्रेज पार्ट्स ऑफ स्पीच में किसका फंक्शन करती है? Noun phrase. कोई भी फ्रेज पार्ट्स ऑफ स्पीच में किसका फंक्शन करती है? Noun phrase. इसका मतलब फ्रेज अपने आप में खाली फ्रेज बनी और पड़ी नहीं रहेगी, वो फ्रेज 100% फंक्शन करेगी किसका? नाउन का, हम पहचान लेंगे। दूसरी बात, क्या सर खाली फ्रेज नाउन का ही फंक्शन करती है हमेशा? ऐसा नहीं है, इसलिए एक फंक्शन और है और इस फंक्शन पे मैं लगा रहा हूँ स्टार, क्योंकि इसको अभी नहीं समझाऊँगा, इसको मैं आगे टॉपिक्स में समझाऊँगा। रीजन क्या है, ध्यान से सुनना। एक फ्रेज अपने आप में, एक फ्रेज अपने आप में, ऐसे लिख लो इसको, अपने आप में हो सकती है नाउन फ्रेज, एक फ्रेज अपने आप में हो सकती है एडजेक्टिव फ्रेज, और एक फ्रेज अपने आप में हो सकती है एडवर्ब फ्रेज। इसका मतलब डियर, एक फ्रेज अपने आप में एक नहीं काम करती है तीन। फ्रेज अपने आप में एक नहीं काम करती है तीन। तो आपने बोला सर बताओ फिर एडजेक्टिव फ्रेज, मैंने बोला बेटा एडजेक्टिव में पढ़ेंगे। सर बताओ एडवर्ब फ्रेज, मैंने बोला एडवर्ब में पढ़ेंगे। हुआ ना काम आसान। आपने बोला सर बताओ नाउन फ्रेज, नाउन तो चल रहा है तो नाउन फ्रेज बता दो, मैंने बोला बता दिया। समझ आया? तो जो फ्रेज है वो जिस टॉपिक से रिलेट करेगी उसी टॉपिक में कवर करेंगे बच्चे। हम यहाँ खिचड़ी नहीं बनाएँगे कि मैं एडवर्ब फ्रेज को यहीं बताने लग जाऊँ, कंफ्यूज हो जाओगे आप। नाउन चल रहा है, नाउन पर ही टिको। तो नाउन फ्रेज क्या है आपको पता चल गई। तो मेरे साथ साथ एक बार यहाँ तक जरा वाइंड अप करने की कोशिश करो, फिर आप इसको कॉपी करना। फटाक से जरा मुझे बताओ, मुझे बताओ अपने आप में फ्रेज क्या होती है? कलेक्शन ऑफ वर्ड्स। दूसरी बात, फ्रेज का कोई अपना सब्जेक्ट या वर्ब नहीं होता। तीसरी बात, फ्रेज का कुछ मीनिंग होता है बट नॉट कंप्लीट मीनिंग। चौथी बात, फ्रेज नाउन फ्रेज का काम करती है और व्हाट का रिप्लाई बनेगी हम तुरंत पहचान लेंगे, ठीक है। पांचवी मेन बात, फ्रेज अपने आप में सर तीन हो सकती हैं बेसिकली। कौन कौन सी फ्रेज जरा बोल देना? Noun phrase, adjective phrase, adverb phrase. Noun में कौन सी फ्रेज को जान लिया? नाउन फ्रेज। एडजेक्टिव, एडजेक्टिव में जानेंगे, एडवर्ब फ्रेज एडवर्ब में जानेंगे। यहाँ तक बात पल्ले पड़ती है। चलिए जी वाइंड अप करते हैं होल क्लास को। अब तक हमने क्या किया? नाउन आइडेंटिफिकेशन स्टार्ट की। बच्चे नाउन टॉपिक नंबर टू में क्या जाना? नाउन आइडेंटिफिकेशन, जिसमें नाउन एक वर्ड था बस। टॉपिक नंबर थर्ड में क्या जाना? नाउन फ्रेज, जिसमें नाउन अपने आप में खाली एक वर्ड नहीं रहा, पूरी क्या बन के आया? फ्रेज। अब टॉपिक नंबर किसकी बात होगी? फोर। टॉपिक फोर में हम जानेंगे नाउन क्लॉज, ठीक है। फटाक से कॉपी करो, एक मिनट का टाइम है। कॉपी करने का टाइम मैं इसलिए कम दे रहा हूँ डियर, आपके पास ऐप पर ये जो क्लास है वो पूरे कंप्लीट वन ईयर तक वैलिडिटी है, एक साल तक सेव रहेगी। आप क्लास को कितनी बार भी चाहो रिपीट करके देखो। जब आप रिपीट करके उसको देखोगे ना तो नोट्स बनाते हुए मेंटेन कर लो, आगे फॉरवर्ड करते हुए इसको देखो कहाँ सर ने कॉपी करने बोला था, वहाँ से कॉपी कर लो। फटाक से करो, वरना आप मेरे साथ साथ कॉपी कर सकते हैं। <clears throat> ठीक है जी, चलिए जी, तो ध्यान दो यहाँ पर अपने आप में क्या है, क्या चीजें नहीं है, क्या चीजें कवर हो रही हैं।
डन। चलो अब आगे की बातचीत करते हैं, जरा आगे चीजों को समझते हैं। टॉपिक नंबर फोर की अब हम बात करेंगे। <clears throat> तीन टॉपिक हमारे कवर हो गए डियर। नाउन के तीन सब टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं और इन तीन टॉपिक में ध्यान रखना बच्चे, मेरे साथ जो आप नाउन करोगे तो मेरे साथ खाली नाउन खत्म नहीं कर रहे हो आप, नाउन के साथ साथ जो बाकी चीजें भी हैं वो भी खत्म हो रही हैं। तो ये मत दिमाग में उठाना सर नाउन चल रहा है इतनी क्लास से, क्या नाउन इतना टाइम लेता है? भाई मेरा हर एक टॉपिक टाइम लेता है। जो ऑफलाइन मुझसे मुखर्जी नगर बच्चे पढ़ते हैं उन्हें पता है प्रपोजिशन तो बच्चे एक बार मैंने 35 प्लस आवर्स खींच दिया था, 35 घंटे प्रपोजिशन, इतना बड़ा टॉपिक है। जो जैसा टॉपिक होता है उसको उतना टाइम सफिशिएंट दिया करो, अदरवाइज फिर बाद में आप भी दूसरों की तरह बोलोगे सर प्रपोजिशन तो पल्ले ही नहीं पड़ा। क्यों पढ़ना तुमने 12 घंटे 13 घंटे प्रपोजिशन है, टीचर ने भी थोड़ा सा कराया छुड़वा दिया, गलत बात है। ध्यान दो, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> देखो बच्चे, अब है हमारा टॉपिक नंबर फोर, नाउन का topic number four. Sir topic number four का क्या नाम है? ये है जी नाउन क्लॉज। अब ये नाउन क्लॉज क्या है? अब हम फिर से फंस गए, कहते हैं सर आप मजे ले रहे हो क्या? अरे आपने फिर से एक नया शब्द लिख दिया क्या? अभी आपने लिखा नाउन फ्रेज, तो हम कंफ्यूज हुए ये फ्रेज क्या है, कंफ्यूजन दूर की। अब मैंने लिखा क्लॉज, सो डियर अगर मुझे नाउन क्लॉज को जानना है तो मुझे किसको जानना होगा? क्लॉज। ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, आगे जाके बड़ा काम आएगा, आगे जाके बड़ा काम आएगा। कई बार बच्चा अपने दिमाग में ये बैठा लेता है कि क्लॉज और इस जो है सेंटेंस में कोई फर्क नहीं होता, क्लॉज सेंटेंस ही होती है और इस तरीके से बात को इग्नोर कर जाता है। ऐसा नहीं है, बातचीत बड़े ध्यान से सुनना। नाउन क्लॉज क्या होती है इसको जानने से पहले हमें जानना होगा क्लॉज आखिरकार क्या है, और इसी में आपका क्लॉज सिलेबस भी खत्म होना स्टार्ट होगा। देख रहे हो, जैसे हमने फ्रेज को जान लिया तो अब आप क्लोज को जान लोगे, तो क्लोज के साथ साथ आपको यह भी पता चल जाएगा क्लोज क्या है। सो इंग्लिश का बेसिक भी तैयार हुआ, ठीक है। और साथ साथ एक बच्चा पूछ रहा, बड़ा परेशान है ये जी, ठीक है बेटा, ठीक है, ठीक है <clears throat> अतुल, ठीक है बच्चे, देखो अभी करते हैं। तो नाउन क्लॉज में आपको दिमाग में थोड़ी बातें, अब नाउन क्लॉज की आगे की कहानी जरा कार्रवाई को समझते हैं। सर अपने आप में नाउन क्लॉज क्या होती है उसको समझने के लिए क्या समझना है? क्लॉज। चलो क्लॉज को समझना चालू करते हैं। मुझे जरा पुरानी सीरीज दोबारा से बताओ जरा भाई साहब। आप देखो, मैंने बोला ENGLISH LANGUAGE रिलेट करती है बच्चे लैंग्वेज मतलब किससे आई? साउंड। जब हमने साउंड को रिटर्न फॉर्मेशन दी तो क्या बन गए? लेटर्स। डियर लेटर्स को जोड़ा तो क्या बना? वर्ड। डियर वर्ड के बाद ज़िक्र हुआ किसका? फ्रेज। देखो अब आप कितनी सीरीज़ मेरे साथ समझते हुए आए हो। पहली क्लास से लेके थर्ड क्लास तक देखो आपने कितना ज़्यादा बेस तैयार कर लिया। अब डियर फ्रेज के बाद अपने आप में क्या आ गई? अब जानेंगे हम क्लॉज को। फिर क्लॉज के बाद जो आखिरी का अटैक होगा हमारा वो किस पर होगा? सेंटेंस। हुआ जी काम आसान। बेटा ये है इंग्लिश की complete series. Language, sound, letters, words, phrase, clause, sentence. अगर हम इस पूरी चीज़ को समझ गए तो हमारा यहाँ पर पूरा बेस भी तैयार हो गया और साथ साथ हमने चीज़ों को मेंशन भी कर लिया। तो अब मैं आपको क्लॉज और सेंटेंस को समझाऊँगा। ठीक है जी, चलिए आइए बात करते हैं सर अपने आप में क्लॉज क्या है। तो मैंने दोबारा से एक बार यहाँ पर बात लिख दी, अपने आप में क्लॉज। देखो मेरे भाई, क्लॉज का मतलब होता है क्लॉज अपने आप में होती है एक स्टेटमेंट। बात बड़े ध्यान से सुनना। क्लॉज अपने आप में होती है एक स्टेटमेंट, जिस स्टेटमेंट के पास, जिस स्टेटमेंट के पास अपना एक होता है सब्जेक्ट और अपनी एक होती है वर्ब। ठीक है जी, बातचीत बड़े ध्यान से सुनना। क्लॉज का मतलब है क्लॉज अपने आप में एक स्टेटमेंट होती है जिस स्टेटमेंट के पास अपना एक होता है सब्जेक्ट और अपनी एक होती है वर्ब। वर्ब के बाद अगर रिक्वायरमेंट है तो ऑब्जेक्ट वगैरह होगा, अदरवाइज़ नहीं रिक्वायरमेंट तो नहीं होगा। हो गया ना जी, ज़रूरी तो है नहीं बेटा वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट हो। क्लियर हो गया। अगर मैं एक सेंटेंस बोल देता हूँ ही केम, वो आया था तो सेंटेंस हुआ ही केम, आपने बोल दिया। सो आपने देखा यहाँ वर्ब तो है ऑब्जेक्ट तो नहीं है, तो डियर अपने आप में क्लॉज तो बनेगी ही बनेगी। तो इस बात को दिमाग में बैठा लेना, ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि जब आप क्लोज को वहाँ मेंशन करो तो क्लोज के बाद क्लोज का वहाँ अपने आप में सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगी, बट ये ज़रूरी नहीं है डियर कि उसका आगे चल के वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट हो। अगर वर्ब को जरूरत है तो ऑब्जेक्ट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। ठीक है, और अगली क्लास में मैं सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट और वर्ब पे भी चर्चा करूँगा। आगे सुनो। सो क्लॉज अपने आप में एक स्टेटमेंट है जिस स्टेटमेंट के पास अपना एक सब्जेक्ट और जिस स्टेटमेंट के पास अपनी एक वर्ब होती है। अब ध्यान दो बेटा, सब्जेक्ट को वर्ब चाहिए और वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए, सब्जेक्ट को वर्ब चाहिए और वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए। सब्जेक्ट वर्ब के बगैर अधूरा है और वर्ब सब्जेक्ट के बगैर अधूरी है, लॉजिकल सी फैक्ट है। इसीलिए हमने बोला एक स्टेटमेंट है क्लॉज जिसके पास अपना सब्जेक्ट और अपनी वर्ब होती है। कहानी आसान हुई। आगे बातचीत पे बढ़ते हैं।
अब हमने इसी चीज को आगे समझने की कोशिश की कि सर क्लॉज मुझे कैसे पहचानने में आएगी, जरा समझाने की कोशिश करें। देखो जी, मैंने एक सेंटेंस लिखा, जरा बातचीत को ध्यान से समझना। मैंने लिखा if, if he comes I will give him some books. If he comes I will give him some books. अगर वो आया तो मैं उसको कुछ किताबें दूँगा। सही है। अपने आप में आप देख पा रहे हो ये लिखा हुआ एक सेंटेंस है। अगर मुझे सेंटेंस को समझना है, अगर मुझे सेंटेंस को समझना है तो मुझे क्लॉज को समझना होगा। अपने आप से चीजें दिमाग में बैठेंगी। ध्यान से सुनो, if he comes I will give him some books, ठीक है। या आप इस बात को कुछ ऐसे भी बोल सकते थे, I will give him some books if he comes, आप ऐसे भी बोल सकते थे, ठीक है। ये कंजंक्शन का पार्ट है, वहाँ समझाऊँगा। अब मुझे जरा ध्यान से सुनने के बताओ, समझ के बताओ, इसमें आपको एक नहीं कितनी स्टेटमेंट नजर आ रही है? दो। सर दो स्टेटमेंट कैसे हैं? एक तो नजर आ रही है बच्चे क्या, इफ ही कम्स, अपने आप में एक स्टेटमेंट नजर आ रही है आपको इफ ही कम्स, और दूसरी क्या है, if he comes I will give him some books, दूसरी स्टेटमेंट नजर आ रही है। चलिए जी, सो जरा इसको भी बॉक्स में ले लेते हैं। सो एक्चुअल में यहाँ एक नहीं कितनी स्टेटमेंट है, दो। बेहद अच्छे, बात को समझे। सो, अगर मैं इसको समझने की कोशिश करता हूँ इफ ही कम्स, तो आने वाला जो ये कम्स है अपने आप में क्या है, वर्ब। बातचीत जरा यहाँ हो बेटा, वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए और सब्जेक्ट को वर्ब चाहिए। अगर कम्स वर्ब है तो आने वाला अपने आप में ही क्या हुआ, सब्जेक्ट। तो ही सब्जेक्ट हो गया और वर्ब हो गई कम्स। तो इफ ही कम्स अपने आप में एक स्टेटमेंट हुई। चलिए जी, ये अपने आप में हो गई स्टेटमेंट। सही है, बात समझ आती है, बात आगे सुनो। फिर मैंने इधर गौर पर किया और इधर गौर किया तो आपको पता है जो ये आने वाला विल है अपने आप में क्या होता है, मॉडल। और मॉडल्स जो होते हैं वो हेल्पिंग वर्ब्स भी होते हैं, हेल्पिंग वर्ब्स ही होते हैं। छोटे लेवल पे ये देख लेना बेटा, मॉडल्स जो होते हैं वो हेल्पिंग वर्ब भी होते हैं। और आने वाला गिव अपने आप में क्या हुआ, वर्ब। तो ये अपने आप में मॉडल हेल्पिंग वर्ब हुआ और ये अपने आप में क्या हुआ, मेन वर्ब हुआ, ठीक है। अगर आप इस पे गौर फरमाएँगे तो आने वाला, चलो ये वर्ब बन गई, तो इसका सब्जेक्ट अपने आप में क्या हुआ, आई। तो आई यहाँ पर है सब्जेक्ट और डियर आप देख पा रहे हो गिव वहाँ पर है वर्ब। विल बच्चे आपको बचपन से पता है मॉडल हेल्पिंग वर्ब्स है, ऑक्सिलरी वर्ब्स बोल दो, मॉडल्स अपने आप में हेल्पिंग वर्ब्स ही होते हैं, ठीक है। चलिए गल्ला करते हैं आगे। तो ये वर्ब हुआ, सब्जेक्ट हुआ, आगे इस वर्ब को आपने एक्सप्लेन कर दिया, कोई गल नहीं। तो आने वाली अपने आप में ये भी अपने आप में क्या बन गई, स्टेटमेंट।
ठीक है जी। तो आपको इस सेंटेंस में एक नहीं दो स्टेटमेंट नजर आई और दोनों स्टेटमेंट में अपने अपना वर्ब और अपना अपना सब्जेक्ट है। इसकी ये वर्ब ये सब्जेक्ट, इसकी ये वर्ब ये सब्जेक्ट, दो स्टेटमेंट होगी। अब जरा इधर आ जाओ, मैंने क्या बोला था, एक वो स्टेटमेंट जिसके पास अपना सब्जेक्ट हो और अपना वर्ब हो, तो वो स्टेटमेंट जब एक साथ होती है तो उसका टेक्निकल नाम स्टेटमेंट ना कह के आप उसका टेक्निकल नाम क्या कह सकते हो, क्लॉज। तो इसका नाम भी मैं क्या कह सकता हूं, क्लॉज। बात समझ आई? इसका मतलब आने वाले इस सेंटेंस में, आने वाले इस सेंटेंस में कितनी क्लॉज हुई, दो। आने वाले इस सेंटेंस में कितनी क्लॉज हुई, दो। वेरी गुड, ठीक है, मेरे साथ साथ रहना, बिल्कुल कूल, ध्यान से सुनते चलना। इफ ही कम्स अपने आप में एक क्लॉज हुई, I will give him some books अपने आप में दूसरी क्लॉज हुई, तो सेंटेंस में हुई डियर दो क्लॉज। बातचीत आगे बढ़ाते हैं। अब मैंने बोला अगर ये दो क्लॉज हैं, अगर ये दो क्लॉज हैं तो इनमें समझने की जरा कोशिश करना, आगे बातचीत में क्या कहने वाला हूं शब्द। दोनों को ध्यान से देखने पर यह लग रहा है, ये लग रहा है क्या, देखो एक मैं एग्जांपल लिखता हूं इधर ही, I will give him some books, ठीक है, ये मैंने एक एग्जांपल सपोज करो ऐसे लिख दिया, I will give him some books. क्या अपने आप में एक सेंटेंस है? आपने बोला सर हाँ बिल्कुल सेंटेंस है, I will give him some books, एक सेंटेंस हो गया, सही है। क्या इस सेंटेंस को मीनिंग देने के लिए किसी पर डिपेंड होने की जरूरत है? आपने बोला नहीं सर, अपना एक सेंटेंस लिखा, किसी पर डिपेंड नहीं है, अपना एक सेंटेंस है, काम खत्म हुआ। I will give him some books, I will give him some books, complete अपने आप में एक सेंटेंस है। सो, ये सेंटेंस अपने आप में कंप्लीट है, इसको किसी पर डिपेंड होने की जरूरत नहीं है एक लॉजिकल मीनिंग देने के लिए। बातचीत समझ आती है? चलिए, इसका मतलब अपने आप में ये किसी पर डिपेंड नहीं है, अपने आप में एक ये कंप्लीट स्टेटमेंट है, ठीक है। चलो अब इसको तोड़ के लिख दो, if he comes, if he comes, क्या अपने आप में ये कंप्लीट बात है या इनकम्प्लीट है? आपने बोला सर ये तो इनकम्प्लीट है, क्यों? इफ ही कम्स, हाँ आगे कहते इतना ही है, हो गया। क्या ये सही स्टेटमेंट है? इफ ही कम्स, कहता आगे, कहता कुछ नहीं, आगे कुछ नहीं, इतना ही है, गलत बात है। इसका मतलब इन दोनों को आप कंपेयर करके देखो, अगर आप कंपैरिजन पे डालोगे तो आपको लगेगा जो ये स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट है, ये अपने आप में कंप्लीट है अगर मैं इसको छिपा भी लूं, ठीक है। अगर मैं इधर से इसको छिपा लूं तो आने वाली ये स्टेटमेंट अपने आप में कंप्लीट नहीं है। डियर यहीं से हमारे क्लॉज के टाइप्स निकल के आ गए। ध्यान से सुनना, क्लॉज जब भी अपने आप में एक ऐसा मीनिंग दे कि उसके मीनिंग के लिए किसी पर डिपेंड ना होना पड़े, उसको आप कह सकते हो इंडिपेंडेंट क्लॉज।
और एक ऐसी क्लॉज जिसको अपने मीनिंग के लिए दूसरी क्लॉज पर डिपेंड होना पड़ जाए, उसको आप बोलोगे डिपेंडेंट क्लॉज। ध्यान से सुनो, इसका मतलब इस स्टेटमेंट का मीनिंग अपने आप में कंप्लीट नहीं है, ये मीनिंग तब देगी जब ये उसके साथ जुड़ेगी। सो इसीलिए मैंने इसको बोल दिया ये तो उस पर डिपेंड कर रही है, इसलिए इसका नाम पड़ गया डिपेंडेंट क्लॉज। ठीक है जी, बातचीत यहां देखो, जब मैंने इसको छिपाया तो मुझे पाया सर ये जो क्लॉज है, हाँ ये अपने आप में कंप्लीट मीनिंग दे रही है, हाँ इसको इस पर डिपेंड होने की जरूरत नहीं है। अगर मैं इतना मान लूं कि इतना ही सेंटेंस है तो भी ये सही हो जाएगा, इसीलिए ये किसी और क्लॉज पर डिपेंड नहीं है, इसीलिए इसको बोल दिया गया इंडिपेंडेंट क्लॉज। ठीक है जी, कहानी समझ आती है, यहां तक मैं वाइंड अप करता हूं, फिर मैं आगे समझाऊंगा, फिर देखना डियर ये कैसे नाउन से रिलेट करेगी। ध्यान से सुनो, मुझे जरा यहां तक वाइंड अप करके बताओ, क्लॉज अपने आप में क्या होती है? एक स्टेटमेंट, जिस स्टेटमेंट का अपना सब्जेक्ट और अपनी क्या होती है? वर्ब। सही है। फिर मैंने आपके सामने एक सेंटेंस लिखा, मैंने आपसे पूछा इसमें कितनी स्टेटमेंट है, आंसर आया सर दो स्टेटमेंट है, आंसर आया दो स्टेटमेंट है। If he comes एक statement, I will give him some books दूसरी स्टेटमेंट, सही है। मैंने बोला एक काम करो, कुछ समय के लिए इसको हटा के देखो और सेंटेंस इतना मान लो, सपोज ये सेंटेंस ऐसा हो, I will give him some books, तो अपने आप में ये सेंटेंस कंप्लीट हुआ। अपने आप में इतना भी सेंटेंस अगर एग्जाम में आएगा तो बेटा आप नो एरर ही लिखोगे, I will give him some books, no error, सही है। इसका मतलब अपने आप में ये कंप्लीट मीनिंग दे रहा है। सो अगर ये कंप्लीट मीनिंग दे रहा है तो इसको कंप्लीट मीनिंग देने के लिए किसी और क्लॉज पर डिपेंड होने की जरूरत नहीं है, इसीलिए अगर ये क्लॉज बना तो ये इंडिपेंडेंट क्लॉज बनेगा। आसान हुआ, चलो आगे। मैंने बोला if he comes, बच्चे सब्जेक्ट भी है वर्ब भी है, सब्जेक्ट भी है वर्ब भी है, सो कंडीशंस पूरी हुई तो ये क्लॉज बन गया, सही है। क्या ये मीनिंग दे रहा है या इसका मीनिंग देने के लिए आपको डिपेंड होना पड़ रहा है? आपने बोला सर डिपेंड होना पड़ रहा है। If he comes तो क्या, अगर वो आया तो क्या, आगे बात तो पूरी करो। इसका मतलब इसका मीनिंग अपने आप में डिपेंड कर रहा है किसी दूसरी क्लॉज पर, इसलिए इसको बोला डिपेंडेंट क्लॉज और इसको बोला इंडिपेंडेंट क्लॉज। इसका मतलब यहां से बात निकल के आई कि क्लॉज अपने आप में दो टाइप में बटी है, एक होती है डिपेंडेंट क्लॉज, ठीक है, और एक होती है इंडिपेंडेंट क्लॉज।
ठीक है जी, समझ आया बच्चे, जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये नाउन मेरे भाई दूसरे वाला पढ़ाऊंगा मैं, बेहतरीन वाला नाउन, तो ध्यान से सुनो। तो यहां तक हमने कवर किया चीजों को। सो क्लॉज अपने आप में एक डिपेंडेंट क्लॉज होती है, अपने आप में एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होती है। सो हमने जब क्लॉज को समझना चालू किया तो हमने बेहतरीन तरीके से बहुत आसानी से उसको छांट लिया, कोई पंगा नहीं पड़ा, आसान है। वाइंड अप करूं तो बच्चे क्लॉज अपने आप में एक, मेरे साथ साथ बोलो, क्लॉज अपने आप में एक स्टेटमेंट है जिसके पास अपना सब्जेक्ट और अपनी वर्ब होती है, सही है। अगर वो सब्जेक्ट वर्ब मिलकर जब एक क्लॉज बने, हाँ, और वो कंप्लीट मीनिंग दे तो वो हो जाएगा इंडिपेंडेंट क्लॉज। अगर वो इनकम्प्लीट मीनिंग दे तो उसको कंप्लीट करने के लिए क्या होना पड़ेगा, डिपेंड, वो बन जाएगी डिपेंडेंट क्लॉज। तो मुझे बताओ इस सेंटेंस में, इस सेंटेंस में कितनी क्लॉज हैं? दो। एक क्लॉज कौन सी है? डिपेंडेंट, और एक क्लॉज कौन सी है? इंडिपेंडेंट। और जब दोनों क्लॉज को जोड़ा तो सेंटेंस वो एक ही बना, दो सेंटेंस नहीं बने। तो सेंटेंस कितना है? एक है। अब समझ आएगा बेटा दोनों से रिलेशन क्या है। अभी तो मैंने सिर्फ क्लॉज को समझाया है। सो आसान हुई यहां तक की बातें। सो मैंने यहां तक आपको क्या समझाया कि क्लॉज क्या होती है। अभी सेंटेंस नहीं समझाया बेटा क्या है, सेंटेंस भी अभी समझाऊंगा क्या है। तो यहां तक मेरी बात I think आप समझ गए होंगे। क्लियर हो गया ना? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <clears throat> Comment में कोई भी डाउट नहीं है, वेरी गुड। गजब, मैंने कहा था, प्रॉमिस किया था आपको कोई डाउट नहीं आएगा अगर आप स्टार्टिंग से क्लास को देखोगे, स्टार्टिंग से मेरे साथ लाइव जुड़ोगे। क्लियर है? तो यहां तक हमने इन चीजों को समझने की कोशिश की कि क्लोज क्या है और चीजें क्या है। डन है? एक बार आप फटाक से कॉपी करो, फिर मैं आगे की बातचीत करता हूं। कॉपी जल्दी करना क्योंकि क्लास का टाइम खत्म होने वाला है, पर मुझे अपनी बात ये कंप्लीट करनी है। फटाफट से कॉपी करो, टाइम बहुत कम दे रहा हूं डियर, फटाक से कॉपी करो, <clears throat> ज्यादा टाइम ना लें। समझ आ रहा है? स्पीड तो नहीं है ना? चलिए आहिस्ता आहिस्ता बच्चे भी मैं लेवल उठाता जाऊंगा। पानी पिएगा कोई नहीं? <laughs> आहिस्ता आहिस्ता मैं स्पीड जो है बढ़ाता हुआ चलूंगा। मजा आ गया, thank you बच्चे। बस मेहनत करना, प्रॉमिस मत भूलना अपना। अच्छा, ऐप से वीडियो डाउनलोड नहीं होगी, ऐप से वीडियो डाउनलोड नहीं होगी, ऐप पर सेव रहेगी।
और दूसरा, कोर्स बाय करने के लिए ऐप से, जो ऐप में है अपना, वहाँ से कोर्स बाय कर लिया करो। <clears throat> कई बार फेक आईडीज बनी होती हैं डियर, वहाँ से आप कोर्स बाय कर लेते हो, पता चला है आप लुट गए। ये अच्छे बच्चे हो, आप स्मार्ट बनो। <clears throat> चलिए जी, अब बढ़ते हैं जरा आगे। अब मैं बताता हूँ सेंटेंस और क्लॉज में क्या-क्या दिक्कतें हैं, क्या-क्या चीजें बनती हैं, ठीक है। अब इसको हटाता हूं। <clears throat> देखो मेरे भाई, अभी अभी मैंने इस चीज में आपको बोला, अभी अभी इसी स्टेटमेंट में मैंने बात को आपको बोला कि जब मैंने ये क्लॉज देखी जो डिपेंडेंट थी, ये क्लॉज देखी जो इंडिपेंडेंट थी, अपने आप में, अपने आप में ये सेंटेंस तो डियर एक ही बना, अपने आप में ये सेंटेंस तो एक ही बना, ये सेंटेंस दो थोड़ी ना है, सेंटेंस तो ये एक ही है, सेंटेंस ही अपने आप में एक ही बना, ये दो सेंटेंस नहीं है, सेंटेंस एक ही है। इसका मतलब सेंटेंस में क्लॉज इन्वॉल्व होती हैं, क्लॉज को जुड़कर भी सेंटेंस बन जाया करते हैं। बिल्कुल है जी, यही बात है, ठीक है। चलो, तो अभी नाउन क्लॉज कैसे पहचानेंगे मैं वो बताऊँगा, और फिर सेंटेंस कैसे देखते हैं फिर मैं वो बताऊँगा, ठीक है। तो पहले सेंटेंस देखते हैं, फिर उस चीज को समझते हैं। हटाएँ, चलो अब इसको हटाता हूं। <clears throat> देखो डियर, अब सेंटेंस और क्लॉज का नाता क्या है, क्या है सेंटेंस और क्या है क्लॉज, ठीक है। अब उन चीजों को समझते हैं। इसको हटा दूँ मैं, कंप्लीट ही हटा दूँ डियर, फिर बात करते हैं सेंटेंस और क्लॉज की। <clears throat> चलिए मेरे भाई, बहुत अच्छे, गॉड ब्लेस you all. इसी लगन, सच्ची लगन के साथ पढ़ो, लाइफ में हंड्रेड परसेंट कामयाब हो गए। देखो, मैंने बोला जो अपने आप में क्लॉज होती है, क्लॉज दो टाइप में डिवाइड होती है। एक अपने आप में बच गई डिपेंडेंट क्लॉज, और एक अपने आप में बन गई इंडिपेंडेंट क्लॉज। अच्छा, क्लॉज इतनी टाइप की नहीं होती, क्लॉज और भी वो बहुत होती हैं डियर, बाद में पढ़ाऊँगा। एडजेक्टिव क्लॉज आएगी, नाउन क्लॉज आएगी, रिलेटिव क्लॉज आएगी, ठीक है, बहुत सारी क्लॉज आनी है। दो मिनट, ठीक है, फटाक से देखो, क्लॉज ही हो गई। अब मैं बात करता हूँ सेंटेंस की। तो मुझे एक बात बताओ, ये सेंटेंस क्या होता है? आप बोलोगे सर क्लॉज में आपने बोला सब्जेक्ट होना चाहिए, हाँ, वर्ब होनी चाहिए, हाँ, सेंटेंस में भी तो ऐसा होता है। सेंटेंस में भी तो, सेंटेंस में भी तो सब्जेक्ट होता है, बचपन से पढ़ते हैं हम, वर्ब होती है, फिर आगे की रामायण होती है, फिर सपोज हमने बोला फुल स्टॉप आ गया, एक सेंटेंस बन तो गया। तो क्लॉज और सेंटेंस में फर्क क्या है? ध्यान से सुनना, एक फर्क है डियर, सेंटेंस हमेशा मीनिंगफुल स्टेटमेंट होती है, मीनिंगफुल स्टेटमेंट। सेंटेंस हमेशा एक मीनिंगफुल स्टेटमेंट होती है, इस बात को दिमाग में बैठा लेना, ठीक है। अभी साढ़े बारह से है पौने पे।
ठीक है, चलिए जी वापसी आते हैं बच्चे। तो मैंने बोला सेंटेंस अपने आप में होती है मीनिंगफुल स्टेटमेंट। अब ध्यान से समझो जरा, ध्यान से समझो, जो इंडिपेंडेंट क्लॉज है और डिपेंडेंट क्लॉज है, इनमें डिफरेंस क्या था? Sir dependent clause complete meaning नहीं देती, इनकम्प्लीट मीनिंग देती है, तभी तो वो डिपेंड होती है। Sir independent clause sir complete meaning देती है, क्लियर हो गया ना, कंप्लीट मीनिंग देती है। बात को जरा ध्यान से समझो, अपने आप में ये कंप्लीट सेंस देती है और अपने आप में ये इनकम्प्लीट सेंस देती है। यही तो बात है भाई, तभी तो उसको डिपेंडेंट बोला गया है, क्योंकि अगर उसका इनकम्प्लीट सेंस है और उसको कंप्लीट बनाना है तो उसको एक और क्लॉज चाहिए। इस क्लॉज को एक और क्लॉज नहीं चाहिए, इंडिपेंडेंट क्लॉज है, ये अपना मीनिंग अपने पास रखती है, अपने आप में मीनिंग कंप्लीट कर जाती है कहीं ना कहीं। सही है, चलिए बातचीत आगे बढ़ाते हैं। जब इन दोनों क्लॉज को हम ज्वाइन कर देते हैं तो हमें एक मीनिंगफुल स्टेटमेंट बन जाती है, मिल जाती है, जिसको हम सेंटेंस बोल देते हैं। सिंपल सी बात हुई। दूसरी बात समझो, अगर मैं ये बोलूं, अगर मैं ये बोलूं आई विल, नीचे लिखता हूं इसको, जरूरत पड़ेगी मुझे, यहां, यहां लिखता हूं, I will give him some books. तो बच्चा बच्चे यहां कंफ्यूज होता है, I will give him some books, मैंने इसको लिख दिया, मैंने बोला मुझे बताओ ये क्या है, तो एक बच्चे ने बोला सर अपने आप में ये वर्ब हुई, मॉडल हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब, और अपने आप में ये सब्जेक्ट हुआ, तो ये सब्जेक्ट हुआ, ये वर्ब हुई, तो सर ये तो क्लोज बन गई। मैं बोला सही है। फिर एक बच्चे ने बोला सर देखो ना कंप्लीट मीनिंग है, ये तो सेंटेंस भी बन गया, ये तो अपने आप में सेंटेंस भी बन गया, I will give him some books, ये तो अपने आप में सेंटेंस भी है, ये तो अपने आप में क्लॉज भी है। मैंने बोला वेरी गुड। अब ध्यान दो, अगर अपने आप में ये क्लॉज है तो ये क्लॉज अपने आप में इंडिपेंडेंट क्लॉज है या डिपेंडेंट? आपने बोला सर ये तो इंडिपेंडेंट है, क्यों? क्योंकि इसकी सेंस तो क्या है, कंप्लीट है। वेरी गुड। तो बच्चे ध्यान से देखो, I will give him some books अपने आप में ये एक सेंटेंस है, ठीक है, और अपने आप में ये एक क्लॉज है, ठीक है, बात पल्ले पड़ती है, अपने आप में ये एक सेंटेंस है और अपने आप में एक क्लॉज है, सही है। तो अब जरा लॉजिक को ध्यान से समझो, इसका मतलब ये है जो इंडिपेंडेंट क्लॉज होती है वो कंप्लीट मीनिंग देती है, हाँ, और जो सेंटेंस है वो भी कंप्लीट मीनिंग देता है, हाँ। इसका मतलब बच्चे हो सकता है कि कंप्लीट सेंस के साथ वही अपने आप में क्या बन जाए, सेंटेंस बन जाए। इसका मतलब इंडिपेंडेंट क्लॉज ही क्या बन जाती है, सेंटेंस बन जाती है। इंडिपेंडेंट क्लॉज ही सेंटेंस बन जाती है। फिर आपने बोला सर एक काम करो ना, डिपेंडेंट क्लॉज को सेंटेंस बना दो। मैंने बोला बेटा डिपेंडेंट क्लॉज सेंटेंस नहीं बन पाएगी। कैसे? जैसे मैंने यहां पे लिखा इफ ही कम्स, तो क्या ये सेंटेंस है? गलत, ये सेंटेंस नहीं है। क्या ये सेंटेंस है? सही, ये सेंटेंस है, वो सेंटेंस नहीं है। क्यों नहीं? If he comes, अरे ये मीनिंगफुल कहां सेंस है, कहां कंप्लीट मीनिंग प्रोवाइड किया? तो कंप्लीट मीनिंग जब प्रोवाइड किया ही नहीं तो ये काहे का सेंटेंस, सेंटेंस तो बना ही नहीं। क्या ये क्लॉज बन गई? हाँ क्लॉज बन गई। कैसे? ध्यान दो, if he comes तो ये क्या हुआ? सब्जेक्ट। ये क्या हुई? वर्ब। और सब्जेक्ट वर्ब आते ही क्या बन गई? क्लॉज। कैसी क्लॉज? डिपेंडेंट क्लॉज। तो क्या ये कंप्लीट मीनिंग दे रही है? नहीं। तो क्या सेंटेंस बनेगी? नहीं। तो ध्यान रखना बच्चे, कंप्लीट सेंस देगी कौन सी? इंडिपेंडेंट क्लॉज, तो वो सेंटेंस में कन्वर्ट हो सकती है। अगर मैं डिपेंडेंट क्लॉज की बात करूं, अगर मैं डिपेंडेंट क्लॉज की बात करूं तो वो सेंटेंस में कन्वर्ट नहीं की जा सकती। That is the difference कि हम सेंटेंस और क्लॉज में कैसे डिफरेंशिएट करते हैं। तो इंडिपेंडेंट क्लॉज से सेंटेंस बन सकता है, डिपेंडेंट क्लॉज से सेंटेंस नहीं बन सकता। तो एक सेंटेंस में कितनी क्लॉज हो सकती हैं? एक क्लॉज हो सकती है। एक सेंटेंस में दो क्लॉज हो सकती हैं। अभी भी दो क्लॉज का सेंटेंस नहीं बनाया था हमने। If he comes I will give him my books, या I will give him some books. तो if he comes I will give him some books, एक सेंटेंस बना, कितनी क्लॉज? दो। एक सेंटेंस एक क्लॉज का हो सकता है, एक क्लॉज का हो सकता है, बट वो क्लॉज फिर कैसी होनी चाहिए? इंडिपेंडेंट क्लॉज होनी चाहिए, डिपेंडेंट क्लॉज का सेंटेंस नहीं हो सकता। दिमाग दौड़ा? सो आपको ये पल्ले पड़ गया बच्चे कि अपने आप में क्लॉज क्या है और क्लॉज का रिलेशन सेंटेंस से क्या है। दिमाग दौड़ा? परफेक्ट समझ आया? बस अब हमारा ये रह गया बात कि अपने आप में सर नाउन क्लॉज क्या होती है। अभी तक मैंने आपको समझा दिया क्लॉज क्या होती है, बस अब हमारी बात रह गई कि नाउन क्लॉज क्या होती है। उसको जानने के लिए आप आओगे मंडे, मंडे को जानेंगे अब ये नाउन क्लॉज क्या है। इसका मतलब डियर मैं मंडे को आपको समझाऊंगा नाउन क्लॉज क्या है। आज मैंने आपको समझाया NOUN PHRASE क्या है, समझ आ गया। नाउन क्लॉज समझ नहीं आया सर, क्यों? क्योंकि आपने क्लॉज तो बता दिया क्या होता है, हाँ क्लॉज को पहचानना भी सिखा दिया, बिल्कुल। आपने सेंटेंस भी बता दिया क्या है, हाँ। सेंटेंस और क्लॉज का रिलेशन भी बता दिया क्या है, हाँ। बट एक बात रह गई क्या, कि नाउन क्लॉज क्या है, और उसे जानने के लिए आप आओगे मंडे को। आज हुआ है डियर फ्राइडे, आप आओगे मंडे को, क्योंकि बैच है जो हमारा वो क्या है, मंडे टू फ्राइडे।
क्लियर हो गया? आसान है। और मंडे से हम वोकैब करना भी स्टार्ट करेंगे। मंडे से हम वोकैब करना भी स्टार्ट करेंगे। वोकैब करेंगे, फिर ग्रामर करेंगे। क्लियर है? और मंडे की क्लास यहाँ से बढ़ने वाली है। वो स्टूडेंट जिन्होंने पहली दो क्लास नहीं देखी है, ऐप पर सेव हैं, दोनों क्लास देख सकते हैं। दूसरा बच्चे, मेरा वोकैब कराने का तरीका या बाकी कॉम्प्रिहेंशन कैसे कराता हूं या कुछ चीजें जाननी है डेमो के लिए, आप मेरे चैनल, यूट्यूब चैनल पर विजिट कर सकते हो, ENGLISH BY JAIDEEP SINGH। आप वहां पर विजिट करना, आपको वहां मिल जाएगा। ठीक है जी, कोई डाउट है तो फटाक से बताएं, एक मिनट में खत्म करते हैं क्लास। कोई डाउट नहीं है? बहुत बढ़िया। सर थोड़ा हिंदी यूज कर बेटा, दोनों परफेक्ट, जो लैंग्वेज मैं यूज कर रहा हूं एकदम परफेक्ट यूज करता हूं। I never try to speak in English, मैं कभी ट्राई नहीं करता कि मैं सिर्फ इंग्लिश में बोलता चला जाऊं। I always try कि मैं हमेशा बाइलिंगुअल ही यूज करूं आपके सामने, बिल्कुल बेफिक्र हो। हिंदी इंग्लिश को ऐसे मिक्स करके यूज करता हूं मैं, जिससे एक ही बार में सभी टाइप के स्टूडेंट्स को क्लियर हो जाए, चाहे वो स्टूडेंट इंग्लिश मीडियम का है, चाहे वो स्टूडेंट हिंदी मीडियम का है। मैं खुद इंग्लिश मीडियम से पास आउट हूं बच्चे, तो जिस लैंग्वेज को मैं समझ पा रहा हूं हंड्रेड परसेंट आप भी समझ पाओगे। ठीक है, so God bless you all, thank you so much for your love and respect. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं मंडे को। कल शनिवार है, फिर इतवार है, दोनों दिन छुट्टी है। मंडे को अब आपसे मुलाकात होगी, तब तक जितना किया वो रिवाइज करो और मंडे से वोकैब भी करना स्टार्ट करेंगे। चलिए शटर डाउन।